ओके गाइस, नमस्कार। मेरा नाम Sanjeev Pandey है और आज हम लोग गाजियाबाद IAS एकेडमी और हम कह सकते हैं UPSCCONNECT के प्लेटफॉर्म पे इसलिए इकट्ठे हुए हैं ताकि हम सभी लोग यूपीएससी के बारे में जानकारी ले सकें। आज का जो सेमिनार का मुद्दा है, हम लोग UPSC IAS के बारे में वो सारी बातें समझेंगे या वो बारे वो सारी बातें जानेंगे जो कि आप लोगों को जानने की, एज एन एस्पिरेंट आप लोगों को जानने की बहुत सख्त ज़रूरत है। यूपीएससी के बारे में आ, मैं आप सभी लोगों से वन बाय वन नाम लूंगा, आप अपने माइक को अनम्यूट करेंगे और अपनी इंट्रोडक्शन देंगे। तो शुरुआत करते हैं। पूजा विश्वास प्लीज़ सामने आइए और प्लीज़ अपना इंट्रोडक्शन दीजिए। Pooja Vishwas, one by one please. आप कहाँ से जुड़ रही हैं ये ज़रूर बताइएगा। पूजा विश्वास सुन पा रहे हैं आप? आई थिंक ऑडिबल नहीं है। आ, सोनाली आप प्लीज़ अनम्यूट कीजिए और हाँ जी सोनाली, दीपक कुमार जी वेलकम, आप सभी का बहुत बहुत।
Hello.
हाँ ये Sonali, please go ahead, please introduce.
Good
Good evening, good evening, please introduce yourself.
good e- good evening, sir. I'm Sonali Sharma.
Hmm
I have done my uh, BSc Cardiovascular Technology and I have started uh, my coaching from Ghaziabad IAS now.
hmm okay, that's good, good enough. Panchak Pankaj Nayak, welcome to the class. Atif Raja, welcome to the class. Okay Vishant Kumar, आप सभी लोगों का स्वागत है। प्लीज़ आप लोग अपना चैट पे अपना प्लीज़ अपना नाम और नंबर, नाम और अपना लोकेशन प्लीज़ डाल दीजिए, ठीक है। कुछ लोग हैं जिनका अभी लोके अभी आइडेंटिटी नहीं है हम लोगों के पास, प्लीज़ अपनी आइडेंटिटी रिवील कीजिए। One plus seven pro, please आप बताइए आप कौन है, कहाँ से जुड़े हुए हैं, अदरवाइज मुझे आपको क्लास से बाहर निकालना पड़ेगा, security reasons are there.
Hello.
Yes yes, who is this one plus seven pro?
Uh, sir, Rahul Rana this side.
Okay okay Rahul, welcome to the class. ठीक है, समझ गया मैं। D Abhaya Kumar, who is?
Yes, sir. Sir, from Vaishali itself only.
Okay okay, D Abhaya Kumar, welcome to the class. And so many people are connecting here and it's, it's going to be a you know a big a big seminar. ठीक है, तो शुरुआत करते हैं आज की क्लास की। आप सभी लोग प्लीज़ आप लोग अपनी बताइए कि आप लोग यूपीएससी के बारे में क्या जानते हैं और किस तरीके से आप चाहते हैं कि आप प्रिपेयर कर या किस तरीके से आप प्रिपेयर कर रहे हैं। किसी को कोई बात स्टार्टिंग में कहनी है तो प्लीज़ मुझसे पूछ लीजिए, क्योंकि एक बार जब मैं पीपीटी पे जाऊंगा तो मैं सारी चीज़ें एक्सप्लेन करने के बाद ही क्वेश्चंस पिकअप कर पाऊंगा। आप लोग सुन पा रहे हैं? अगर हाँ, यस विक्रम, गो अहेड, क्या कहना चाहते हैं आप?
Yes, sir.
Hello, can you hear me? Guys please अपने कैमरेज को ऑन कर दीजिए, because it's not good to talk with you know dark screens. Please अपने कैमरेज को ऑन कीजिए, सामने आइए प्लीज आप लोग, ठीक है, because it's going to be one to one conference, otherwise हम लोग फोन पे भी बात कर सकते थे। वेरी गुड, प्लीज अपने कैमरेज को ऑन कीजिए। Welcome Rahul Rana, welcome Sonal Yadav, welcome Pankaj Nayak, आप लोग तमाम जगह जुड़े हैं। Vikas please, yes Vikas please open up your camera.
Thank you, sir.
Vikram Gupta, Deepak, Krishna, Payal, Abhay Kumar, everybody please turn on turn on cameras.
Fine guys, so welcome to the class. आज हम लोग बात करेंगे UPSC के बारे में। जिसको कोई क्वेश्चन हो बीच में तो प्लीज़ रेज योर हैंड का आपके पास एक ऑप्शन है, आप उसे करिएगा। मैं आपको, मैं क्लास को स्टॉप करूंगा और उसी के साथ साथ जो है हम लोग हम बात करेंगे आगे। सो, सबसे पहले शुरुआत करते हैं। मेरा नाम Sanjeev Pandey है। I am the founder and director of UPSCCONNECT and Ghaziabad IAS Academy both. Apart from that I have qualified this paper twice. ठीक है, मैं दो बार इंटरव्यू में जा चुका हूँ, 2012 में, 2013 में। And uh, in, in 2012 I had anthropology and uh, uh, history as an optional, and in 2013 I had anthropology as an optional. Fine. So I'm uh, guiding people like you, I'm guiding aspirants like you since a long time, since a long, long time. Fine. Uh, R S Dubey ji, welcome. So आज हम लोग बात करेंगे स्ट्रेटेजी के ऊपर। UPSC को क्वालिफाई करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट स्किल क्या चाहिए आप लोगों के हिसाब से? Please one by one. Abhimanyu, UPSC को क्वालिफाई सबसे UPSC को क्वालिफाई करने के लिए पहली सब, सबसे इंपॉर्टेंट स्किल क्या चाहिए आपको?
Sir,
सबसे इंपॉर्टेंट स्किल क्या चाहिए?
hard work, hard work and sincerity and concentration.
Sir, consistency.
Concentration, okay. ये, ये, ये तो, ये तो, ये तो, ये तो साइकोलॉजिकल फैक्टर हुआ है। मैं, मैं स्किल की बात कर रहा हूँ। स्किल क्या होती है? मैं skill,
Sir, practice, written practice we need.
Yes, Smart work.
Smart work, sir.
किसने बोला स्मार्ट वर्क? प्लीज एक बार बताइए, नाम बताइए अपना।
My name is Manas Ranjan Khamari from Odisha.
Okay okay, yes Manas, yes. Smart work को आप कैसे डिफाइन करते हैं? लाइक पैंट शर्ट पहन के, कोट वोट पहन के पढ़ाई करने का, ऐसा कुछ?
No, sir.
No, sir. To, uh, to apply scientific method in NCERT like uh, AIIMS, Laxmikant, uh, uh, various uh, optional subjects like anthropology, political science, etc.
hmm, okay okay, good enough guys.
Sir.
देखो आजकल जो है हर कोई, हर कोई जो है स्मार्ट वर्क की बात कर रहा है, स्मार्ट वर्क को डिफाइन करने की कोशिश कर रहा है, but what is smart work? Smart work is basically is it is a sort of organised work. UPSC का अगर आप सिलेबस देखोगे तो UPSC और SSC में जो डिफरेंस होता है वो ये होता है कि UPSC में, आ, SSC में आपसे पूछा जाएगा कि भैया आर्टिकल 19 बताओ, तो आर्टिकल 19 के छह, छह, छह सब सेक्शंस हैं, उनमें से कुछ भी आपसे डायरेक्टली पूछ लेगा और पूछेगा कि ये सेक्शन, इस सेक्शन की क्या वैल्यू है, ठीक है, क्या है इसका मतलब। बट UPSC जब आपसे क्वेश्चन पूछेगा आर्टिकल 19 पे, तो उसके, उसके बैकग्राउंड से लेके, उसके फोरग्राउंड से लेके उसकी एक प्रॉपर व्याख्या या प्रॉपर एक्सप्लेनेशन के बारे में बात करेगा। तो पहली चीज, जब भी UPSC में कोई चीज आप पढ़ रहे हैं, GS के अंदर जो भी चीज आप पढ़ रहे हैं, आप लोग एक चीज प्लीज, एक, एक बात प्लीज ध्यान रखिएगा, आपको एक काम बहुत इंपॉर्टेंट तरीके से करना है, किसी भी चीज को ओपन नहीं छोड़ना है, ओपन एंडेड किसी भी चीज को नहीं छोड़ना है। आप समझ रहे हैं मेरी बात? ओपन एंडेड किसी चीज को नहीं छोड़ना। जनरली हम बच्चों के साथ क्या दिक्कत होती है, मैंने जनरली कई सालों से मैं बच्चों को गाइड कर रहा हूँ और मैंने ये चीज़ नोटिस करी है कि बच्चे क्या करते हैं, आज पॉलिटी पढ़ रहे हैं, दो दिन पॉलिटी पढ़ी, उसके बाद ऊब गए, उसके बाद उन्होंने कोई और सब्जेक्ट ओपन कर दिया। तो इससे क्या होगा, कुछ टाइम के बाद आपको दिखेगा कि आपके सारे सब्जेक्ट्स ओपन है, क्लोज कोई नहीं हुआ। और जब क्लोज कोई नहीं हुआ, इसका मतलब क्या होता है कि आपके सारे सब्जेक्ट ओपन एंडेड हैं और आप लोगों ने खिचड़ी पका दी है।
मैंने स्मार्ट वर्क अभी एक बच्चे ने बोला, मानस ने उड़ीसा से हमसे जुड़े हैं, उन्होंने हमसे बोला कि हमें जो है स्मार्ट वर्क करना चाहिए। स्मार्ट वर्क की जो बेसिक डेफिनेशन है, स्मार्ट वर्क की जो बेसिक डेफिनेशन है वो ये है, वो ये है कि हमें कोई भी चीज़ ओपन एंडेड नहीं छोड़नी है। दूसरी चीज़, ऑर्गेनाइज का मतलब क्या होता है? वेल ऑर्गेनाइज्ड। वेल ऑर्गेनाइज का मतलब क्या होगा, कोई बताएगा कि हम बहुत well organised, systematic way.
Sir systematic way sir systematic way में होनी चाहिए सारी चीजें।
हाँ, सिस्टमैटिक वे। तो सिस्टम को कैसे डिफाइन करोगे आप? How you define a system in UPSC?
क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है उसका पता रखना चाहिए।
नहीं, ये ये तो
Proper arrangement of all materials, notes, modules.
यस, अब
किस तरीके से पढ़ना है, किस टाइमिंग में, पूरा शेड्यूल बना के।
ठीक, ओके ओके ठीक है। तो ये शेड्यूल तो हम लोग वैसे we all are Indians and we are very good at making strategies, बहुत अच्छे हैं हम लोग स्ट्रेटेजी बनाने में, बहुत अच्छे है। आप पे, पेन पेपर लिया, बना डाला कि डेढ़ साल में यूपीएससी क्रैक हो जाएगा, बट अल्टीमेटली वो एग्जीक्यूट नहीं हो पाती है। ये बात आप अग्री करते हैं कि हम लोग एग्जीक्यूशन में कुछ ज्यादा अच्छे नहीं हैं? When it comes to execution, execution में हम लोग हम लोग हम लोग थोड़ी सी थोड़ी
Yeah, yeah.
Yes sir.
थोड़ी सी ढिलाई बरतते हैं। तो आप एक बात समझिए, मैं यहाँ पे मैं यहाँ पे जो आपसे जुड़ा हूँ, मैं आप मैं आपसे उन उन तमाम तरह की चीज़ों पर डिस्कस करने वाला हूँ जो कि एक तरह की कमी होती है यूपीएससी एस्पिरेंट्स के अंदर।
Yes sir.
ठीक है, अगर आप लोग इन सभी चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो आप लोगों की पढ़ाई जो है, आप लोगों की पढ़ाई जो है बहुत बेहतर हो जाएगी और बहुत बेहतर तरीके से आप इसमें आगे बढ़ पाएंगे। ठीक है, मैं अगेन आप लोगों से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, जिसके कैमरे ओपन नहीं है प्लीज अपने कैमरे ओपन कर लीजिए, because I don't like to talk with dark screens, please. ठीक है, जिसके अगर किसी की टेक्निकल प्रॉब्लम है that's another part, but please अपने कैमरे ओपन कर लीजिए ताकि मैं भी आप लोगों को अगलो आप लोगों से एक तरीके से फेस टू फेस बात कर सकूं। करेक्ट। सो गाइस, यूपीएससी में क्वालिफाई करने के लिए देखो हमारे पास तीन स्टेजेस होती हैं, प्रीलिम्स होता है, मेंस होता है, इंटरव्यू होता है। ठीक है, तो प्रीलिम्स के लिए मेरे हिसाब से आपको हंड्रेड हंड्रेड डेज से हंड्रेड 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 डेज से हंड्रेड ट्वेंटी डेज के ऊपर नहीं देने चाहिए, मतलब फोर मंथ्स।
Yes sir.
अब आप बोलोगे सर फोर मंथ्स के अंदर प्रीलिम्स कैसे प्रिपेयर हो जाएगा, और वही मैं बोलता हूँ मेंस के लिए कम से कम आपको सात से आठ महीने देने चाहिए। तो ये एक ये जो टाइमलाइन हमने डिफाइन की है, सात, अगर आप आठ महीने और चार महीने को डिवाइड को जोड़ दोगे तो आपके बारह, बारह, बारह महीने पूरे हो जाते हैं, मतलब एक साल पूरा हो जाता है। यूपीएससी में अगर आप ओवरऑल सब्जेक्ट देखोगे, अगर आप जीएस को ब्रेक डाउन करते हो तो अकेले ट्वेंटी सब्जेक्ट खाली जीएस में निकल आते हैं। उसके बाद अगर आप ऑप्शनल को जोड़ दो उसके अंदर, उसके बाद आप सीसैट को जोड़ दो, उसके बाद क्वालिफाइंग को जोड़ दो, तो आपके पास टोटल जो है पच्चीस से छब्बीस सब्जेक्ट्स होते हैं। और अगर आप साल, अगर आप एक महीने में एक भी सब्जेक्ट करते हैं तब भी आपको छब्बीस महीने चाहिए। छब्बीस महीने मतलब दो साल से थोड़ा ऊपर टाइम चाहिए। तो इतना टाइम क्या आप लोग लगाने में इंटरेस्टेड हो, या आप लोग चाहते हो कि इसको, इसको हम फास्ट फॉरवर्ड तरीके से करें आगे चल के? कोई है तरीका?
No sir.
कोई है तरीका फास्ट फॉरवर्ड करना?
Sir first attempt first attempt वाला चाहिए।
First Attempt में पेपर हो जाना चाहिए। How many of, how many of you agree with this thing कि First Attempt में पेपर हमारा क्वालिफाई हो जाना चाहिए? Please raise your hands. काफी लोग होंगे इसके अंदर।
Yes sir.
ठीक है, सोनल यादव ने हैंड रेज किया, आईफोन से कोई जुड़ा है उन्होंने हैंड रेज किया, महिमा चौहान ने किया। तो ये First Attempt में कैसे होगा पेपर क्वालिफाई?
कोई जादू की कोई कोई जादू की छड़ी, कोई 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 स्पेशल चीज, कोई अ, अ, रजनीकांत जैसी कोई पावर हमारे पास, ऐसा कुछ?
No sir.
स्ट्रेटजी बना लेंगे यहाँ हमें पूरा करना।
Sir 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 first attempt में क्लियर जब होगा जब प्रिपरेशन प्रीलिम्स एग्जाम की दो तीन साल पहले तैयारी शुरू होनी चाहिए।
एग्जैक्टली, बहुत बड़ी बात बोली। दो तीन साल, दो तीन साल मतलब हजार दिन के ऊपर आसपास आप, आप बात कर रहे हैं। देखो मन देख, हाँ, ग्रेजुएशन देखिए, ये सोनल आपने जो बात बोली ग्रेजुएशन के साथ जो बच्चा तैयारी करता है that is the best way out.
सर आफ्टर ट्वेल्थ जैसे हम लोग तैयारी कर रहे हैं, ग्रेजुएशन कर रहे हैं, आफ्टर ग्रेजुएशन के टाइम में हम लोग तैयारी करते हैं।
But कुछ लोग हमारे साथ ऐसे भी हैं जो ग्रेजुएशन कर चुके हैं, जो नौकरी कर रहे हैं इस टाइम पे, जो जो, जो कुछ लोग कुछ लोग ऐसे भी हैं जो जो इस टाइम पे हम कहते हैं कि जो मैरिड हैं इस टाइम पे, जिनकी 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 जनरेशन आगे बढ़ चुकी है। कुछ लोग ऐसे भी हैं जो हाउस वाइफ्स हैं, कुछ लोग ऐसे भी हैं जो बिजनेस में इन्वॉल्व हैं। बट सबकी एस्पिरेशन है, सब कहीं ना कहीं चाहते हैं कि वो आईएएस बने, सब चाहते हैं कि यूपीएससी का पेपर क्वालिफाई होए। और क्यों इस पेपर में इतना चार्म है? बिकॉज ये पेपर एक ऐसा पेपर है जिसमें सभी के सभी सभी तरह की पढ़ाई के लोगों को ब- सरकार बुलाती है और बोलती है अगर आप में एलिजिबिलिटी है, अगर आप में कैपेबिलिटी है तो आप इस पेपर को क्वालिफाई कीजिए। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया आपको इंडिया की सबसे बेहतर और सबसे प्रेस्टिजियस नौकरी प्रोवाइड करेगी, सबसे पावरफुल नौकरी प्रोवाइड करेगी। Over the period of time आप जब जब आपकी प्रमोशन होते चली जाती है, जब आप सेक्रेटरी लेवल पर पहुंच जाते हो, जब आप सुपरिटेंडेंट से ऊपर बढ़ के आप डीआईजी आईजी लेवल पर पहुंच जाते हो, तो आपकी जो रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी है बहुत जबरदस्त है। तो अगर आपकी एक्सपेक्टेशन है कि यूपीएससी के से कि भैया वो आपको एक नौकरी दे दे बहुत अच्छी सी, तो यूपीएससी के भी कुछ एक्सपेक्टेशंस होंगी आप, आप, आप आपसे? ऐसे तो नहीं दे सकते किसी को नौकरी, क्योंकि हर साल करीब हर,
Yes sir.
Yes sir.
क्योंकि एक, क्योंकि एक डेटा मैं बताता हूँ, हर साल करीब दस लाख बच्चे पेपर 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 भरते हैं, खाली फॉर्म भरते हैं। पांच लाख बच्चे प्रीलिम्स क्वालिफाई प्रीलिम्स को अपीयर करते हैं, पांच लाख में से करीब पंद्रह हजार बच्चे प्रीलिम्स क्वालिफाई करते हैं, पंद्रह हजार बच्चे मेंस लिखते हैं, इसमें तीन हजार बच्चों को इंटरव्यू कॉल आता है और अल्टीमेटली करीब करीब एक हजार बच्चों का सिलेक्शन होता है। तो दस लाख से एक हजार, ये नंबर बहुत डराते हैं, बट एक्चुअली एक बात बताऊं, इंडिया जैसे कंट्री में जहाँ पे हमारी पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा है, हमारे यहाँ पे हम, हम डेमोक्रेटिक डेमोग्राफिक डिविडेंड के आसपास घूम रहे हैं, जहाँ पे हमारे पास सबसे यंग, सबसे ज़्यादा यंग जनरेशन, अभी सबसे ज़्यादा यंग जनरेशन हमारी इस टाइम पर हम इंडिया में है। तो नेचुरल सी बात है कंपटीशन किसी भी, किसी भी नौकरी में बहुत ज़्यादा होगा। तो उस हिसाब से अगर देखा जाए तो यूपीएससी में कोई भी कंपटीशन नहीं है। वंस आपका प्रीलिम्स क्वालिफाई हुआ, <clears throat> आपका कंपटीशन <clears throat> सिर्फ पंद्रह हजार लोगों में रह जाता है। इज दैट अग्री कर रहे हो उस चीज़ को? नाउ अब आत जब जब
Yes sir.
Yes sir, yes sir.
जैसे कि मैंने बताया कि प्रीलिम्स क्वालिफाई करने के लिए हमें चार महीने बहुत है, चार महीने बहुत है अपन लोगों के लिए, बहुत बहुत ज्यादा है, ठीक है। चार महीने तब जब आपकी मेंस की पढ़ाई जो है पहले आठ महीने पूरी हो चुकी है। और मेंस के अंदर हमें सबसे ज्यादा काम करना पड़ता है किस पे, कौन बताएगा?
जी।
ऑप्शनल पे, एसे राइटिंग पे, एथिक्स पे, ठीक है। ये चार, ये तीन जो पेपर, यस, ये तीन जो पेपर्स हैं, ये तीन पेपर जो हैं आपके ऑप्शनल जिसके अंदर इंक्लूडेड है आपका एथिक्स इंटीग्रिटी पेपर फोर जीएस फोर है और एसे राइटिंग है।
Essay writing पे।
अगर आप इन तीनों को ढंग से कर लेते हो तो आपके 1000 मार्क्स आउट ऑफ 1750 प्रिपेयर हो जाते हैं, क्योंकि मेंस एग्जामिनेशन 1750 का होता है।
जी।
आप लोगों को पता है ना ये चीज़, या मैं आपको पूरा पैटर्न बताऊं? पैटर्न किसको नहीं पता? किसको नहीं पता?
जी सर, पता है।
पता है ना पैटर्न सब लोगों को पता है ना कि भाई प्रीलिम्स में कितने कितने मार्क्स?
सर पता है।
पैटर्न मुझे मुझे नहीं पता, मैं बिल्कुल नया हूँ, मतलब शुरू शुरू से जानना चाहता हूँ।
कोई कोई बात नहीं, कोई बात कोई बात नहीं दीपक जी, मैं आपको बताऊंगा। मैं अभी कुछ बच्चों को उन, उनके उनसे नाम पूछ रहा हूँ क्योंकि उनका नाम मुझे चेंज करने पड़ेंगे, अदरवाइज सिक्योरिटी रीजन है। आप प्लीज़ रिप्लाई कीजिए मेरे को इस पे चैट पे। एक four six one five E F F E F double A से एक, एक बच्ची जुड़ी है, अपना नाम बताइए बेटा। और, और मैं देखता हूँ किसी का नाम अननेम्ड ना हो, क्योंकि ये सिक्योरिटी रीजंस की वजह से हमें ये प्रोटोकॉल फॉलो करने पड़ते हैं। ठीक है, एक मिनट मैं दूसरे पेज पे भी देख लूँ, काफ़ी बच्चे जुड़ चुके हैं हमसे। दुबे जी नमस्कार, एक इलेवन पी एन एल से नाम से जुड़े हैं, अपना नाम बताइए, अदरवाइज मुझे आपको प्लीज़ क्लास मुझे आपको क्लास के बाहर निकालना पड़ेगा। आप प्लीज़ अपना नाम बताइए, मैं आपको चैट पे मैं भेज रहा हूँ, अपना नाम बताइए प्लीज़। ठीक है, और कोई और नहीं, बाकी सारे बच्चों का नाम ऑलमोस्ट है यहाँ पे। प्लीज़ आप अपना नाम बताइए please. Four six one five E F F A, मैंने आपको अनम्यूट भी किया है, प्लीज़ अपना नाम बताइए। Pooja Singh, okay Pooja Singh, welcome to the class. मैं आपका नाम यहाँ चेंज कर देता हूँ बिकॉज ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम तरीके से काम करें, अदरवाइज क्यों किसी की सिक्योरिटी के ऊपर हम बात करें। ठीक है, okay Pooja Singh, welcome to the class. Okay, तो हम लोग बात कर रहे थे, अब हम मैं अब मैं आप लोगों को, ठीक है गाइस, एक पाँच दस मिनट का हम हम स्लॉट लेंगे जिसके अंदर मैं आपको पैटर्न समझाऊंगा बहुत क्विक तरीके से, और पैटर्न के अंदर ही पीपीटी के अंदर ही मैं सारे tricks and tips and tricks आपको बताता चला जाऊंगा। अपने पेन पेपर तैयार रखिए और नोट करिए। जहां लगता है कि मैं स्पीड अप हो रहा हूँ या, या आप लोगों से चीज़ें मिस हो रही हैं, raise your hand and ask me again. ठीक है, तो मैं डायरेक्टली आपको पीपीटी पे लेके चल रहा हूँ। ओके गाइस, पीपीटी विजिबल है आप सबको? पीपीटी विजिबल है आप सबको?
हाँ जी।
ओके ओके, तो गाजियाबाद आईएएस एकेडमी की ये पीपीटी है और ये ये स्टार्टिंग होती है मेरे से स्टार्ट होती है पहले, क्योंकि आप जिस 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 टीचर के नीचे आप पढ़ रहे हो या समझ रहे हो बात, उसी क्वालिफिकेशन जानना बहुत ज़रूरी होता है।
यस।
तो मैं founder and founder and director हूँ गाजियाबाद आईएएस एकेडमी, UPSCCONNECT दोनों का। को फाउंडर हूँ गुड़गांव आईएएस एकेडमी में, वैद आईसीएस की टीम के टीम का मेंबर हूँ मैं, एक्स फैकल्टी हूँ Vedanta IAS and vision IAS का, और कई सालों का मेरे पास एक्सपीरियंस है बच्चों को पढ़ाने का। साथ ही साथ हमारी टीम में और भी कुछ लोग हैं, लाइक मिस्टर धर्मपाल जी हैं, मिस्टर संतोष हैं, ये सभी लोग बहुत एक्सपीरियंस है in the same field. Mister Dharmpal ji जो है एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट रिटायर हुए हैं हरियाणा गवर्नमेंट से। इसके बाद मिस निशा नेजा है, लिशा लिशा नेजा जी हैं, ये आप, आप लोगों की काफ़ी लोग काफ़ी बच्चों की इनसे बात हुई होगी। She is here for main you know main answer writing and personal development part. Then we have mister N K Vaid sir, ये हमारे गुरु हैं और ये ये हमारे साथ जुड़े हुए हैं, ये हमारे हमें जगह जगह हमें हेल्प करते हैं और आप लोगों को भी हेल्प करेंगे, ठीक है।
आगे चलते हैं। We have Mister S C Thakur sir and Abhishek Madhukar sir. Then we have Mister Sachin Sharma and Mister Kapil Bhardwaj. सबसे अच्छी बात यह है कि हमारी टीम पिछले सात साल से कभी भी चेंज नहीं हुई है, ठीक है। आगे चलते हैं और सबसे पहले जो है जिन जिन बच्चों को पैटर्न नहीं पता है उनके उन, उनके बारे में हम बात करेंगे। पैटर्न में जो है तीन तरह के एग्जाम, पैटर्न में बेसिकली तीन थ्री स्टेजेस होती हैं। We have prelims, mains and interview, ठीक है। तीनों स्टेजेस के अंदर हमें तीन डिफरेंट तरीके की स्किल चाहिए होती हैं। ये स्किल्स आप लोग प्लीज अपने पेन पेपर पर नोट कर लीजिए। प्रीलिम्स के लिए हमें चाहिए लॉजिकल एंड एनालिटिकल स्किल्स चाहिए। क्यों चाहिए, कोई बताएगा? What are analytical skills? Analytical skills क्या होती हैं, कोई बताएगा? हाँ जी बच्चों, इतने सारे हो, सारे म्यूट पे हो क्या? आप लोग सुन पा रहे हैं मेरे को?
Sir, to be able to analyze things
हाँ जी। Yes sir, yes.
Yes. अब एन, और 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 एनालिसिस स्किल क्यों चाहिए?
and patterns and deduce.
बिकॉज हमें क्वेश्चन जो आते हैं, एमसीक्यू आते हैं, वो केबीसी की तरह नहीं आते हैं कि चार चार ऑप्शन दे दिए उसके अंदर आपको लाइफ लाइन दे दी, ऐसा क्वेश्चन बिल्कुल नहीं आता यूपीएससी के अंदर। कुछ बच्चे ये सोचते हैं कि हमें इस तरह का क्वेश्चन मिलेगा, लाइफ लाइन मिलेगी, तो ऐसा बिल्कुल नहीं होता। अगर आपको सीरियसली प्रीलिम्स क्वालिफाई करना है, सीरियसली प्रीलिम्स क्वालिफाई करना है, तो आपके दिमाग में लॉजिकल स्किल्स होनी चाहिए। लॉजिकल स्किल मतलब कि आप पूरा सिलेबस पढ़ेंगे, आपको फोर्टी परसेंट पेपर आपको आ जाएगा, बट टेन टेन और ट्वेंटी परसेंट जो क्वेश्चन का पेपर आखिरी में बचता है, जिससे जिससे बच्चा पास या फेल होता है, वो सिर्फ और सिर्फ आपकी एनालिटिकल स्किल और लॉजिकल स्किल्स के आता है, क्योंकि हम लोग वहाँ पे एलिमिनेशन का मेथड यूज करना पड़ता है। एलिमिनेशन के थ्रू जो है हम ऑप्शन को एलिमिनेट करते हैं, और वो एलिमिनेशन हम तभी इंप्लीमेंट कर सकते हैं जब हमारी स्किल्स जो है, लॉजिकल स्किल्स जो है, एनालिटिकल स्किल्स जो है, बहुत ज्यादा इंटैक्टेड है। Is that clear everyone? तो इसलिए यहाँ पे हमें प्रीलिम्स के अंदर हमें जो एक, एक स्किल चाहिए, लॉजिकल स्किल चाहिए, एनालिटिकल स्किल चाहिए। इसके लिए हमें बहुत सारी प्रैक्टिस करनी पड़ती है ऑन एमसीक्यूज और तमाम तरह के टेस्ट सीरीज पे हमें काम करना पड़ता है, तब ये पेपर हमारे लिए आसान हो जाता है। अदरवाइज ये पेपर बहुत मुश्किल होता है प्रीलिम्स का, क्योंकि इसमें जो ऑप्शंस होते हैं, इसमें जो ऑप्शंस होते हैं बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होते हैं, एक के बाद एक, मतलब एक जैसे ही सारे के सारे होते हैं, ठीक है। आ, हर्ष अपना नेटवर्क चेक करो, मेरे यहाँ पे पूरी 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 की पूरी वो आ रही है, बैंडविड्थ पूरी आ रही है, आप अपना नेटवर्क चेक करिए एक बार, ठीक है। नाउ अब
यस सर, मेरा मोबाइल नेटवर्क का थोड़ा ऐसे लॉस हो रहा है बार बार।
ठीक है, ठीक है, अब हम बात करेंगे मेंस एग्जामिनेशन की। मेंस एग्जामिनेशन के बारे में आपको क्या लगता है कि पूजा जी आप बताइए कि मेंस एग्जामिनेशन में कौन सी स्किल्स होनी चाहिए? मेंस एग्जामिनेशन के लिए कौन सी स्किल्स चाहिए Pooja Singh?
Written practice.
Written practice, written practice, हाँ, तो रिटन प्रैक्टिस क्यों, ऐसा क्यों?
Written practice, sir, most important.
Sir,
कोई थोड़ा सा एक्सप्लेन करो पूजा थोड़ा। गाइस अपना माइक को म्यूट कर लीजिए, जिससे पूछूं प्लीज वही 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 बोलिए प्लीज, ठीक है। तो गाइस, हाँ जी गाइस, तो रिटन प्रैक्टिस, रिटन प्रैक्टिस का मतलब क्या होता है कि हमें आंसर राइटिंग करनी पड़ती है, हमें एसे राइटिंग करनी पड़ती है, तो वो तो हम बचपन से करते आ रहे हैं। तो जो हम बचपन से अपने अपने ग्रेजुएशन में करते आ रहे हैं, अपने माइक म्यूट कर लीजिए प्लीज, मैं अगेन आपसे रिपीट कर रहा हूँ, ठीक है। आ, हम लोग बचपन से जो आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करते आ रहे हैं और जो हम अभी आंसर राइटिंग करेंगे उसमें क्या फर्क होता है, एसे राइटिंग में क्या फर्क होता है? Yes mister Abhimanyu.
क्या क्या क्या?
सर हमें यहाँ पे प्रॉपर टेक्निकल वर्ड्स यूज करने पड़ते हैं जो हम अपने एग्जाम इसी में कर सकते हैं। प्रॉपर सिस्टम जो वर्ड्स होते हैं वही हम यूज कर सकते हैं यहाँ पर।
कोई और इसमें
और हमें शॉर्ट में ट्वेंटी वर्ड्स में अपने आंसर को एलेबोरेट करना पड़ेगा, अगर ट्वेंटी वर्ड्स में ही है तो।
ट्वेंटी वर्ड्स में नहीं, एक्चुअली अब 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 हमारे पास दो तरह के डिनोमिनेशन आते हैं। एक साढ़े बारह नंबर का आता है जिसके अंदर डेढ़ सौ वर्ड लिखने होते हैं, और एक पंद्रह नंबर का आता है जिसके अंदर हमें ढाई सौ वर्ड लिखने होते हैं। दो तरह के डिनोमिनेशन है इस टाइम पे।
जी
Short and concise sir.
हाँ, short and concise, yes yes, sort of sort of.
Short and concise.
तो यूपीएससी में देखो हम लोग जो हैं, हम लोग हम सभी लोग बच्चे ग्रेजुएशन कर रहे हैं या कर चुके हैं। ग्रेजुएशन में हमें एक चीज़ सिखाई जाती है, सॉरी ये आयरनी है हमारे कंट्री की, लगभग 90% कॉलेज में चीज़ बताई जाती है कि जितना लिखोगे उतने अच्छे उतने अच्छे मार्क्स मिलेंगे। आप लोग अग्री करते हो? अग्री करते हो चीज़ से, है ना?
यस सर।
मैक्सिमम कॉलेजेस में यही यही चल रहा है आज की डेट में। तो एक्चुअली बच्चा क्या कर रहा है, बच्चा वहां पे कंटेंट जो है, अगर आपसे सपोज करो कोई कोई चीज़ पूछी गई, लेट से कि पूछ लिया गया राफेल के व्हील के बारे में बताओ, राफेल के व्हील के बारे में बताओ, बट क्योंकि आप लोगों को पता है कि अगर अगर हम जो है, अगर हम इसको नहीं भरते हैं, क्या नाम है, अगर हम शीट नहीं भरते हैं तो क्या होगा, हमारा हमारा नंबर कट जाएंगे। तो बच्चे क्या करते हैं, राफेल के बारे में जो चीज़ पता सब लिख देंगे। और इससे क्या होता है, तीन साल या चार साल की ग्रेजुएशन में जब आप ये लगातार ये चीज़ करते हो तो आपकी राइटिंग स्किल्स हिंडर हो जाती हैं, बहुत ज़्यादा हिंडर हो जाती हैं। ज़बरदस्ती आप कंटेंट को डालना ठूसना शुरू कर देते हो, जो कि यूपीएससी में पॉसिबिलिटी है ही नहीं, क्योंकि यूपीएससी आपको रिस्ट्रिक्ट करती है वर्ड लिमिट से। चाहे आपको 150 वर्ड में लिखना है, चाहे आपको 250 वर्ड में लिखना है, हर एक हर एक क्वेश्चन के आगे एक मेंशन, एक चीज़ मेंशन होती है, ठीक है। हर एक हर एक हाईएस्ट पाइल योर राइट, हमें हर एक चीज़ के आगे जो है बहुत बहुत क्रक्स में और बहुत खूबसूरती से लिखना होता है। लाइक जैसे होता है ना कि जावेद अख्तर साहब हैं, वो बोलते हैं क्यों डरे जिंदगी में क्या होगा, कुछ नहीं होगा तो तजुर्बा होगा। अब मोहम्मद इकबाल साहब बोलते हैं सितारे को आगे जहां और भी हैं, अभी इश्क के इम्तिहान और भी हैं। ये दो लाइनर्स के अंदर वो कितनी बड़ी बातें बोल जाते हैं। तो मैं आपको यहाँ पे जावेद अख्तर या गुलजार बनने को नहीं कह रहा हूँ, मैं आपको बस ये कह रहा हूँ कि आप लोग इतनी प्रैक्टिस कीजिए कि आप लोग कम से कम वर्ड के अंदर ज्यादा से ज्यादा एलाबरेट कर सकें। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पैरामीटर है। कम से कम, कम से कम, आ, कम से कम वर्ड्स के अंदर ज्यादा से एलाबरेट तभी कर पाएंगे जब आपकी ग्रामर इंटैक्ट है, जब आपकी राइट, आपकी सेंटेंस फ्रेमिंग इंटैक्ट है, तीसरी जब आपकी वोकैबुलरी इंटैक्ट है। ठीक है, कोई कोई डाउट हो, कोई क्वेश्चन हो, कोई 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 कॉन्ट्राडिक्शन हो तो प्लीज आप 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 बीच में बोल सकते हैं। ठीक है, तो ये स्किल कैसे आएगी? ये स्किल आएगी विद प्रैक्टिस, प्रैक्टिस, प्रैक्टिस। अच्छा, आपकी राइटिंग स्किल खराब करने में एक और बड़ी कमाल की, एक बड़ी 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 अच्छी चीज का भी बड़ा रोल है इसके अंदर, जो आपकी लाइफ का पार्ट है, आपके फोन्स का। फोन आप सभी यूज करते हो, व्हाट्सएप सभी यूज करते हो, ठीक है। तो तो व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी पे कैसे पढ़ाई चलती है?
यस।
L O L T Y thank you. हम लोग हर चीज, हम लोग हर चीज जो है एब्रीवेट करके चलते हैं। माइक म्यूट कर लीजिए प्लीज अपने, ठीक है।
क्या चलता है उसके ऊपर आप समझिए। अब ये ज- क्योंकि हम एब्रीवेटेड वर्ड लिखते हैं और कहीं ना कहीं मैंने क- कई बच्चों के आंसर कॉपी चेक करते हुए देखा है कि बच्चे अपने आंसर शीट में भी एब्रीवेशन लिख देते हैं। So abbreviation are not allowed. अपने हमको ये आदत चेंज करनी पड़ेगी। अगर आप सीरियसली चाहते हो कि यूपीएससी का एग्जाम आप क्वालिफाई करें तो आपको ये आदत चेंज करनी पड़ेगी और आंसर राइटिंग में करनी पड़ेगी। तीसरी चीज क्या चाहिए होती है मेंस एग्जामिनेशन क्वालिफाई करने के लिए? Correct answer, precise answer and on time answer. क्योंकि अभी जो हम पैटर्न जिसको फॉलो कर रहे हैं यूपीएससी का दो साल का पैटर्न देखें तो वो आपसे जीएस के पेपर में बीस बीस सवाल पूछ रही है साढ़े बारह मार्क्स के। ठीक है, अगर किसी ने पुराना पेपर देखा हो तो आपको पता होगा, बीस बीस सवाल पूछ रही है साढ़े बारह मार्क्स के और वन एटी मिनट्स मिलते हैं। तो पर क्वेश्चन आपके पास कितना टाइम आ गया? Nine minutes. And nine minutes में आपको हंड्रेड एंड हंड्रेड फिफ्टी वर्ड लिखने हैं। तो कितने वर्ड्स हो गए? ट्वेंटी इंटू हंड्रेड फिफ्टी, तीन हजार वर्ड लिखने हैं तीन घंटे के अंदर। तीन हजार वर्ड लिखने हैं गाइस। तो कैसे होगा ये मैनेज? जब आप लिखते हो, ये चीज मैंने करी हुई है, मैंने मेंस एग्जामिनेशन के दो बार दिया हुआ है। जब आप लिखते हो ना तो आपकी ये चीज सूझ जाती है, दिस वन दिस थिंग, क्योंकि हमें लिखने की आदत नहीं होती। उसके बाद यहाँ पे ये आपका ये, ये आपका यूनिवर्सिटी एग्जाम का पेपर नहीं है, ये आपका यूपीएससी का पेपर है जिसपे आपका करियर डिपेंड करता है, आगे के डेढ़ दो साल डिपेंड करते हैं। आगे मतलब डेढ़ दो साल में अगर इनकेस नेगेटिव होता है रिजल्ट तो पूरा डेढ़ दो साल आपका और खराब हो जाएगा। तो कैसे इसको, कैसे इसको मैनेज करेंगे हम गाइज? इसमें एक ही चीज है, दो चीजों की जरूरत पड़ती है मेंस एग्जामिनेशन क्वालिफाई करने के लिए। पहली चीज मेंटल स्टेमिना। आपका दिमाग इतना स्ट्रांग होना चाहिए, इतना प्रैक्टिस होना चाहिए, इतना वेल वर्स्ड होना चाहिए कि वो तीन घंटे तक तमाम तरह के सब्जेक्ट से लड़ सके। सब्जेक्ट स्विचिंग बहुत होती है। जीएस वन में अगर बात करो तो आपका हिस्ट्री है, सोसाइटी है, ज्योग्राफी है। वहीं अगर आप अगर आप अगर आप सेकंड में बात करो, जीएस टू में बात करो तो पॉलिटी, गवर्नेंस, इंटरनेशनल रिलेशन जैसे सब्जेक्ट्स हैं। जीएस थ्री में पांच सब्जेक्ट हो जाते हैं। तो क्या हुआ, आप खुद सोचो, अपने आप को इमेजिन करो, आप एग्जामिनेशन पे सेंटर में बैठे हो, आपको पता है आपका मेंस एग्जामिनेशन चल रहा है, तीन घंटे में तमाम तरह की चीजें आपको करनी है और आपका और आपको आपका दिमागी काम नहीं कर रहा। पहला क्वेश्चन ज्योग्राफी का कि अगला सोसाइटी पे जाते थे, दिमाग में टेंशन हो गई, एंग्जाइटी भर गई। तो क्या है ये? पहली चीज हमें चाहिए मेंटल प्रैक्टिस, कि हमारा दिमाग इंटैक्ट रहे, हमारा दिमाग तैयार रहे कि भैया अगला सवाल जो है कुछ भी हो सकता है, किसी भी सब्जेक्ट से हो सकता है। दूसरी चीज हमें चाहिए फिजिकल स्टेमिना। फिजिकल स्टेमिना मतलब तीन घंटे तक आपका जो है हाथ थकना नहीं चाहिए। तीन घंटे तक आपका हाथ थकना, चलते चलते थकना नहीं चाहिए। अगर वो, अगर वो आपका हाथ थक गया तो आप फेल हो गए। यू कैन विन एक बुक है शिव खेड़ा साहब की, बहुत पुरानी बुक है, सन नाइनटीन नाइनटी नाइन में लॉन्च हुई थी और मैं इस बुक का खासी दीवाना हूँ। और इस बुक में उन्होंने एक बात लिखी है और ये कमाल की बात है जो मैं आप लोगों से शेयर करने जा रहा हूँ, that winners don't do different thing, they do the same thing differently. मैं रिपीट कर रहा हूँ, winners don't do winner, winner don't do different thing, they do the same thing differently.
सो गाइज, इसके अंदर जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ हमें फॉलो अप करनी है, सबसे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ हमें बात करनी है, हमें वो ये बात करनी है, हमें ये समझना है कि हमारे पास मेंटल स्टेमिना और फिजिकल स्टेमिना होना चाहिए। और कोई भी कोई भी इंसान दुनिया में ऐसा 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 पैदा नहीं हुआ जो ये दोनों चीज़ें साथ लेके साथ लेके पैदा हुआ हो। वो उसको जो है चीज़ें डेवलप करनी पड़ती हैं अपने अंदर, ये स्किल्स आपको डेवलप करनी पड़ेंगी ही पड़ेंगी। अगर आप नहीं कर पाते हैं इसको डेवलप तो आप लोग जो है पेरिश कर जाएंगे मेंस के एग्जामिनेशन में। और नेचुरल सी बात है, इतनी मेहनत जब आप पढ़ रहे हैं, इतनी मेहनत आप कर रहे हैं, इतने सब्जेक्ट्स आप पढ़ रहे हैं, तो फेल होने के लिए तो कोई नहीं जा रहा ना एग्जाम के अंदर, फेल होने के लिए नहीं जा रहा ना। तो जनरली क्या होता है कि अपने आप को डिस्ट्रैक्शन से हटा के अगर आप इन दो चीज़ों पर फोकस करेंगे तो आप मेंस में मेंस में शानदार परफॉर्मेंस कर पाएंगे। फाइन। अब मेंस एग्जामिनेशन होता है साढ़े सत्रह सौ मार्क्स का, सेवनटीन फिफ्टी मार्क्स का होता है। इसके अंदर करीब चार पा, पांच जीएस के पेपर होते हैं, एक ऑप्शनल का पेपर होता है, ठीक है। दो क्वालिफाइंग पेपर होते हैं, उसके बाद में उसके बारे में बाद में बात करेंगे। हम अभी उसकी बात करते हैं जो कि बेसिकली हम उसकी बात करेंगे जो कि बेसिकली आप समझिए कि जो आपके जो आपकी मेरिट बनाता है, ठीक है। साढ़े सत्रह सौ मार्क्स इसमें आते हैं, दो सौ पचहत्तर मार्क्स का, टू सेवेंटी फाइव मार्क्स का आपका आपका जो इंटरव्यू होता है, टोटल एग्जामिनेशन होता है टू थाउजेंड ट्वेंटी फाइव का। और अगर एक जनरल जनरल कैंडिडेट जो है हज़ार मार्क्स के आसपास इसमें ले पाता है, वन थाउजेंड मार्क्स अगर वो फेच कर पाता है या कर पाती है, तो उसका कॉलेज उसका उसका सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट हो जाता है in top hundred. In top hundred की बात कर रहा हूँ, टॉप हंड्रेड मतलब I A S, I P S and I F S, तीन तरह की सर्विस होती है, ऑल इंडिया सर्विस जो कि टॉप सर्विस मानी जाती है यूपीएससी के अंदर। वैसे चौबीस सर्विसेज ऑफर करता है, बट जो तीन सर्विसेज होती हैं वो टॉप सर्विसेज होती हैं। टॉप सर्विस मतलब समझ रहे हैं, जिसके अंदर आईएएस होता है, भारतीय प्रशासनिक सेवाएं, भारतीय पुलिस सेवाएं, भारतीय विदेश सेवाएं, Indian administrative services, Indian police services and Indian foreign services, ठीक है। इंडिया में बस तीन ही तीन, तीन ही हैं ये। और ऐसी ऐसी यही यही जॉब है जिसके लिए बेसिकली आप अपने अपने आप फॉर्म भर रहे हैं या, या तैयारी करने की सोच रहे हैं for a brighter brighter and prestigious prestigious future. Is that clear everyone? तो I am going back to the PPT. अब हम अब, अच्छा अब आते हैं तीसरी चीज जिसके बारे में मैं डिस्कस करना चाहता हूँ, वो है पर्सनैलिटी टेस्ट। तो आप लोगों को क्या लगता है कि किस तरह की पर्सनैलिटी यूपीएससी आपसे एक्सपेक्ट करती है? Very very well dressed, clean shaved, बच्चों लड़कों के केस में, लड़कियों के केस में वेरी वेरी वेल ग्रूम्ड, इस तरह की पर्सनैलिटी वो सीख करे, बड़ी अच्छी इंग्लिश आनी चाहिए, कुछ इस तरह का परसेप्शन है किसी के अंदर तो बताइए आप।
Think like an officer.
हाँ एक ठीक है राहुल जी, मैंने आपकी बात सुनी, थिंक लाइक एन ऑफिसर, ठीक है।
Think like an officer.
तो ईशान मित्तल, किस तरह की किस तरह की जो है, आपका माइक आई थिंक खराब है, तो किस तरह की आ, किस तरह की चीज चाहिए होती है इसके अंदर, किस तरह की पर्सनैलिटी चाहिए होती है, कोई बताएं?
Genuine and bold.
हाँ बोल, like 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 Kangana Ranaut, किसने बोली बात है जेन्युइन एंड बोल्ड?
Genuine and bold kind of person.
अपना नाम बताइए please. Okay, like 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 Kangana Ranaut these days, genuine and bold.
Malvika. No.
Malvika, yes Malvika, Malvika Patnaik, आप महाराष्ट्र से हैं?
नहीं, उड़ीसा।
उड़ीसा से। यस, पटनायक सारे इन उड़ीसा आल्सो, ठीक है। तो मालविका जी आपने जो बात बोली जेन्युइन एंड बोल्ड, नहीं, हमें पर्सनैलिटी जो चाहिए होती है जेन्युइन पर्सनैलिटी चाहिए होती है, क्योंकि अगर आप जिसके आगे जा रहे हो वहाँ पाँच से छह लोगों का बोर्ड बैठा हुआ है, सारे के सारे रिटायर्ड आईएएस आईएफएस अधिकारी हैं जिन्होंने जिन्होंने तीस तीस चालीस चालीस साल तीस तीस चालीस चालीस साल जो है नौकरी करी है, ठीक है। उनका जिंदगी भर का काम रहा है कि गलत चीजों को पकड़ना हो, देखते ही पकड़ लेते हैं।
Yes.
अगर आप उनके आगे जाके फेक करोगे ना, झूठ बोलोगे, आपको पकड़ लेंगे, बोलेंगे come again, try again next year. Actually अगर बात करें, हमारे पास तीन चैट्स आई हैं, एक बार चैट्स देख लेते हैं, उसके बाद हम आगे चलते हैं, ठीक है।
Yeah.
यस पायल ऑनेस्टी, ठीक है, प्रेशर झेल सकता है, Jaya Thakral somewhat is it is okay, ठीक है। तो ये जो चीजें हैं, अब पर्सनैलिटी को पर्सनैलिटी को जज करने के लिए देखो, आपकी जितनी नॉलेज है वो आपके प्रीलिम्स और मेंस पेपर लेके चेक कर चुके हैं। आपके पास नॉलेज थी तभी आप उस स्टेज पे पहुँचे हो, पहली चीज याद रखने वाली बात। आपके पास उतनी उतनी नॉलेज थी तभी तो आप वहां, वहाँ तक पहुँचे हो। दूसरी चीज, पर्सनैलिटी का मतलब ये नहीं होता कि आपने आपके कपड़े कपड़े होते हैं पर वो लास्ट में मैटर करते हैं। आपके पेरेंट्स जो होती है, नो डाउट नो डाउट जब आप पहले आप इंटरव्यू बोर्ड के अंदर एंटर करोगे तो सबसे पहले आपके कपड़े ही देखे जाएँगे, आपका पेरेंट्स देखा जाएगा, ठीक है।
Seriousness,
अब ऐसा भी नहीं कि आप योगी बन के या फिर आप आ, आ, नागा साधु बन के चले गए, that is also not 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 acceptable there. एक बेसिक स्टैंडर्ड होता है हर चीज का, ठीक है। वो चीज वो चीज मैटर करेगी, but at the in the last वो मैटर करेगी। सबसे ज्यादा जो चीज आपसे मैटर करेगी एक्चुअली, ये जो ये जो ये जो इंटरव्यू होता है ये एक वाइवा वॉस होता है जिसके अंदर आपसे वो लोग बात करते हैं डिफरेंट इश्यूज पे, करंट इश्यूज पे बात करेंगे, इंटरनेशनल इश्यूज पे बात करेंगे। आप सभी लोगों से एक डीएएफ भरवाया जाता है। डीएएफ का मतलब होता है डिटेल्ड एप्लीकेशन फॉर्म भरवाया जाता है, जिसके अंदर आपकी सारी जानकारी ले ली जाती है, आपकी हॉबीज क्या हैं। अगर आपने हॉबीज में लिख दिया क्रिकेट, तो लेट से किसी की बात करते हैं, कोई अपनी हॉबी बताने में इंटरेस्टेड है यहाँ पे? मैं एक मॉक करके देता हूँ आपको।
Yes sir, cooking.
कौन कौन बोल रहा है कुकिंग? पायल। तो किस तरह का खाना? एक
Yes sir.
playing game.
मिनट एक मिनट एक मिनट, कोई को, कोई बताएगा? एक मिनट, जो बच्चा मुझे दिख रहा है उससे बात करता हूँ। पू- पूजा और अभिमन्यु, आप में से बताओ आप लोगों की हॉबी क्या है, दोनों में से कोई एक बताओ, कोई एक बताओ। हाँ जी, हाँ, क्या क्या, कम कम अगेन बेटा।
Exploring things. Exploring things. मुझे बाहर का खाना और उसके बारे में।
ओके, सो अगर आप बाहर का खाना खाते हो तो आपको ये चीज़ ज़रूर पता होनी चाहिए कि फूड सेफ्टी एफएसएसएआई जो अथॉरिटी है वो किस तरीके से काम करती है और उसके और उसकी और, और उसकी इम्प्लीकेशंस क्या है फॉर फॉर अ रेस्टोरेंट और for for a street vendor. पता है कुछ? This is the thing. जो भी चीज़ आप लोग बोलोगे, एक बात याद रखना, जो भी चीज़ आप लोग बोलोगे उस चीज़ के बारे में सारी जानकारी आपको होनी ज़रूरी है। आप बोलते हैं, अभी पायल ने बोला, हाँ पायल ने अभी बोला कि पायल ने एक बात बोली कि मुझे कुकिंग बहुत पसंद है।
Logic and service.
अभिमन्यु आपकी क्या है अभी?
सर मुझे घूमना और रीडिंग करना पसंद है।
लास्ट टाइम कहाँ निकले थे घूमने के लिए? अब ये मत बोलना कि सर
सर लास्ट टाइम मैं गोवा गए थे सर।
अच्छा गोवा गए थे। तो गोवा में फेनी क्या चीज़ होती है, फेनी कैसे बनती है?
गोवा में गोवा में गो, गोवा में
नो सर।
Sir cricket sir.
गोवा में गोवा में गोवा में गोवा में जो है पोर्टुगीज कल्चर कहाँ पर है? नॉर्थ गोवा में ज्यादा है, साउथ गोवा में ज्यादा है?
सर नॉर्थ में।
अच्छा अच्छा, गोवा में जयकांत शिकरे कहाँ पर रहता है? <laughs>
<laughs>
Okay okay guys, jokes apart, देखो अब आप जहाँ घूमने गए, ठीक है, आप जहाँ पे आप घूमने गए, अभिमन्यु आप घूमने गए या पूजा सिंह की बात कर, पूजा जी की बात लेते हैं, आप जो भी कर रहे हैं इस टाइम पे, आप जो भी कर रहे हैं, जो भी आपकी हॉबी है, उसके बारे में सब कुछ आपको जानना जरूरी है। अगर कोई बच्चा बोलता क्रिकेट खेलता हूं तो क्रिकेट के बारे में सारी जानकारी होनी जरूरी है, क्योंकि वो आपसे इस तरह से क्वेश्चन पूछेंगे। और आप हॉबी जो होती है वो आउट ऑफ कंपल्शन नहीं, आउट ऑफ कन्विक्शन होती है, याद रखिएगा। हॉबी जब भी होती है वो आउट ऑफ कन्विक्शन होती है, नॉट आउट ऑफ कंपल्शन नहीं होती। किसी के पापा नहीं बोलेंगे जा बेटा क्रिकेट खेल, अपनी क्रिकेट को हॉबी बना। हॉबी जो होती है सेल्फ सेल्फ मोटिवेटेड थिंग होती है। इसलिए जब आप हॉबी कर रहे हैं तो आपके उसके बारे में सब चीज़ों की नॉलेज होनी चाहिए। अगर आप गिटारिस्ट हैं, आप फुटबॉलर हैं, आप क्रिकेटर हैं, आपको आपको एक्सप्लोर करना पसंद है, आप नई नई जगह जाना पसंद करते हैं, आप कुकिंग करना पसंद करते हैं, तमाम तरह की चीज़ें आप करते हैं, इन सभी चीज़ों के बारे में जो भी चीज़ आपको पता है, जैसे पायल ने बोला कुकिंग करते हैं, तो कुकिंग के अंदर किस तरह की कुकिंग करते हैं, तो ऑर्गेनिक फार्मिंग क्या होती है, वहां से वहां से एक, एक सेक्शन निकल जाएगा आपका एग्रीकल्चर की तरफ निकल जाएगा, आपका एक, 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 एक चीज चला जाएगा, मसालों की तरफ चला जाएगा। मसाले एक ऐसी चीज है, इसके चक्कर में पूरा वर्-, आधा वर्ल्ड जो है कॉलोनाइज हो गया था एक टाइम पे। इंडोनेशिया हमारा कंट्री खुद से, अगर आप मॉडर्न इंडिया पढ़ेंगे तो आपको ये चीज समझ में आएगी। तो इंटरव्यू में पहली चीज आपको ऑनेस्ट होना है, और ऑनेस्ट होने के लिए जो आपको आपने जो वहाँ पे डीएफ में जो भरोगे ना, उसको जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करोगे तब तक आप उसके अंदर ऑनेस्टी से भर नहीं सकते हो। दूसरी बात, आपका जो स्टेट होगा, आपके स्टेट के बारे में बहुत जानकारी ली जाएगी, आपके स्टेट के बारे में, आपके नाम के बारे में, आपके कास्ट के बारे में, सोसाइटी, आपके घर के आसपास जो प्रॉब्लम्स है उसके बारे में, कंटेम्प्रेरी जो इशू चल रहे हैं, जैसे अगर आपका आज इंटरव्यू होता है फॉर फॉर टाइमिंग, कोविड के बारे में पूछ लेंगे आपसे। कल एससीओ की मीटिंग हुई जिसमें अजीत डोभाल उठ के चले गए, जिसकी वजह से, अ, रशिया ने जो है, अ, लताड़ दिया पूरा का पूरा, अ, पाकिस्तान को, क्योंकि उसने बहुत गलत नक्शा जो है प्रिंट कर रखा था, जबकि पहले से हिदायत थी कि आप लोग आपसी, आपसी, आपसी झगड़ों को इसमें आप नहीं बात करोगे, ठीक है। तो ये इसका, इसका रिपरकशन पूछ सकते हैं, कमा-, तमाम तरह की चीजें इस तरह की पूछी जाएंगी इसके अंदर। तो इंटरव्यू के लिए सिंपल सी बात है, एक चीज होती है called observational power. Observational power पता क्या होता है? ऑब्जर्वेशनल पावर लाइक, uh, uh, लाइक अभिमन्यु आप कहाँ रहते हो? आप रहते हो मेरे ख्याल से, uh, कोटा में। अभिमन्यु, हाँ, को, कोटा राजस्थान से आप जुड़े हो।
कोटा में जी सर, राजस्थान।
तो कोटा की, को, कोटा की जो मेजोरिटी ऑफ इकोनॉमी है वो किस चीज से चलती, किस चीज से चलती है?
जी सर, राजस्थान कोटा। Sir education.
एजुकेशन में भी ऐसा,
Only city, it is a coaching hub,
एग्रीकल्चर में, ओके,
Coaching centers, coaching
coaching hub है सर।
एग्रीकल्चर में, एग्रीकल्चर में क्या स्टेटस है, अ, कोटा का?
centers.
रे, रेनफॉल कितनी है?
सर एग्रीकल्चर में अभी इतना वो नहीं है, यहाँ पे आईआईटी और नीट का ही सर इतना है।
ओके, रेन, रेन, रेनफॉल कितना है?
रेनफॉल सर ऑलमोस्ट अपने, अ, सेवेंटी टू सिक्सटी सेंटीमीटर।
ओके, और ये कमाल की बात है, कोटा की हिस्ट्री क्या है गाइस? जिस जगह, जिस लाइक पूजा जी आप शायद गाजियाबाद से हैं।
कोटा की हिस्ट्री
आ, गाजियाबाद को गाजियाबाद क्यों कहा जाता है?
Yes sir.
No sir.
गाजियाबाद को गाजियाबाद क्यों कहा जाता है?
सर यहाँ पे मोहम्मद गाजी का वो था किंगडम।
ओके, आपसे नहीं पूछा, जिससे पूछ रहा हूँ उससे बताएंगा, ठीक है ईशान, जस्ट अ मिनट, ठीक है। ओके, गाजियाबाद में हम, अ, जब हम कहते हैं कि गाजियाबाद जब एक्सपैंड हुआ, गाजियाबाद में क्राइम रेट इतना ऊपर क्यों है? अच्छा, गाजियाबाद की डेमोग्राफी क्या है? अब ये डेटा कहाँ से मिलेगा? सेंसस से मिलेगा। तो आपकी जो सिटी है, आपका जो नाम है, ठीक है, लाइक अभिमन्यु आपका नाम है, आपके, आपके नाम पे वो लोग बहस कर सकते हैं, आप आपके नाम पे जानना चाहेंगे, तो ये तमाम तरह की चीजें जो हैं वो आपको होना चाहिए।
जी सर।
दूसरी चीज आपकी, दूसरी चीज जिसके बारे में मैंने बात करी वो थी ऑब्जर्वेशनल पावर। ऑब्जर्वेशनल पावर क्या होती है? ऑब्जर्वेशनल पावर की मतलब आप चल रहे हो, आपके 360 डिग्री में क्या क्या हो रहा है उस चीज को आप ऑब्जर्व करते चल रहे हो, ठीक है। हर चीज पे आपकी राय होनी चाहिए, एक्टिव, बहुत बहुत एक्टिव रहना चाहिए।
यस सर, एक्टिव रहना चाहिए हर टाइम।
लाइक, लाइक समझिए कि मतलब देखिए, अगर आपको इंटरव्यू के लिए प्रिपेयर करना है तो सबसे सिंपल टिप दे रहा हूँ, सबसे सिंपल टिप दे रहा हूँ। आपकी सिटी में आपके आसपास जो भी सामाजिक प्रॉब्लम्स हैं, बारिश में पानी भर जाता है या बारिश नहीं होती सूखा पड़ जाता है, उन सभी का एक पॉसिबल सोल्यूशन अपने तरीके से ढूंढना शुरू कीजिए आप। लाइक पूजा, आप गाजियाबाद में रहते हो तो गाजियाबाद में क्राइम एक बहुत बड़ा इश्यू है, ठीक है। गाजियाबाद में हम कह सकते हैं, गाजियाबाद में एक तरीके से हम कह सकते हैं कि लोगों को ट्रैफिक का सेंस नहीं है, ठीक है। मैं भी, मैं, मैं भी सिटी में रह, रहता हूँ तो मुझे पता है कि यहाँ पे ट्रैफिक का सेंस नहीं है, कहीं कोई भी इंसान कहीं से भी घुस आता है। बट जब से अब इसका पॉसिबल सोल्यूशन क्या होगा ट्रैफिक को सॉल्व करने का, हर जगह तो हम पुलिस कांस्टेबल खड़ा नहीं कर सकते, तो सोल्यूशन क्या है? टेक्नोलॉजी को लाओ।
Traffic light.
आज की डेट में देखो आपके मैक्सिमम ट्रैफिक लाइट्स पे जो है आपको कैमरे दिख जाएंगे दिल्ली के, इवन गाजियाबाद में, नोएडा में, गुड़गांव में, इवन कोटा में, राजस्थान के कई सारे, कई सारे शहरों में कैमरा लग चुके हैं, रेडार्स लग चुकी हैं। आप ओवर स्पीडिंग करो, आप रेड लाइट जंप करो, आप ट्रिपलिंग करो, आपकी नंबर प्लेट टूटी होगी, इमीडिएटली चालान काट के आपको, आपको, आपके, आपके घर भेज दिया जाएगा।
यस।
और उसके बाद क्या है रिपरकशन, यस, उस, उसके बाद क्या होगा, दो महीने के बाद टाइम दिया जाएगा, टाइम तक अगर आपने चालान नहीं भरा तो चालान चला गया कोर्ट में।
फोन पे आ जाता है सर चला।
फिर जब आप गाड़ी बेचोगे, जब लाइसेंस रिन्यू कराओगे, तब आपको बोलेंगे पहले चालान को क्लियर करो, उसके बाद ही जो है। अब इससे क्या हुआ, इससे आदमी कम लगे और रेवेन्यू बढ़ गया, और सबसे बड़ी बात इंसान का एटीट्यूड चेंज हुआ, सबसे बड़ी बात इंसान का एटीट्यूड चेंज हुआ।
Yes.
तो सबसे बड़ी जो, जो, जो स्ट्रगल है यूपीएससी के अंदर वो ये है कि आपको अपना एटीट्यूड चेंज करना है, और जो सबसे मुश्किल काम होता है अपना एटीट्यूड चेंज करना सबसे मुश्किल काम होता है, और ये ओवरनाइट, ओवरनाइट प्रोसेस नहीं होता, ये एक इवोल्यूशनरी प्रोसेस होता है। तो जैसे जैसे आप पढ़ते जाओगे वैसे वैसे चीज़ों को इंप्लीमेंट करते जाइए, और जैसे जैसे आप चीज़ों को इंप्लीमेंट करते जाएंगे वैसे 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 आपका जो है आपका हिसाब किताब बहुत बेहतर होता चला जाएगा। अग्री कर रहे हैं इस चीज़ से? ठीक है, तो मैं वापस से पीपीटी, वापस मैं पीपीटी पे जा रहा हूँ।
जी सर।
पीपीटी में वैसे कुछ बताने को बचा नहीं, मैंने लगभग सब चीज़ें आप लोगों को बता दी हैं, फिर भी एक बार क्विक रिव्यू लेते हैं, उसके बाद हम नेक्स्ट चीज़ पर चलते हैं। तो UPSC Exam का टाइमलाइन होता है, नोटिफिकेशन हमारा फरवरी से मार्च के बीच में आता है। अगर आप नोट करना चाहते हो नोट कर लीजिएगा, ठीक है, नहीं तो इस इन्फॉर्मेशन के लिए आपको बहुत सारा इंटरनेट सर्व करना पड़ेगा, ठीक है। प्रीलिम्स एग्जामिनेशन हमारा जून से लेकर अगस्त के बीच में हो जाता है। मैंने दो डेट इसलिए डाली है क्योंकि आज से चार पाँच तीन चार साल पहले जो है पेपर हुआ था चौबीस अगस्त को, उसके बाद जो है धीरे धीरे ऊपर आने लग गया, मई जून में होने लग गया फिर से, ठीक है। तो एक और कमाल की बात बताता हूँ, प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में क्या होता है, एक, एक, एक रियल लाइफ का एग्जाम्पल बताता हूँ। जब आप प्रीलिम्स का एग्जाम दे रहे होते हैं तो पहले तो प्रेशर दिमाग में बहुत होता है, ऊपर से अगर आप नॉर्थ इंडिया में रहते हो तो टेम्परेचर बाहर का फोर्टी फोर्टी फाइव डिग्री मई जून के अंदर, उसके बाद आपका खुद का टेम्परेचर फोर्टी फोर्टी फाइव डिग्री, उसके बाद क्या होता है, आप जिस जिस सेंटर पे जाते हो मोस्ट लाइकली होता है कि वो कोई सरकारी स्कूल पड़ेगा जहाँ पंखे भी नहीं होते, पानी ऐसा तो जो आप जो आप लोग पी नहीं सकते, आप लोग हजम नहीं कर सकते हो। तो क्या होगा, स्वेटिंग होगी, स्वेटिंग से क्या होगा, इरिटेशन होगी, प्रेशर, तो बहुत हाई प्रेशर, बहुत हाई प्रेशर में हमें काम करना पड़ता है, बहुत हाई प्रेशर में हमें काम करना पड़ता है।
पेपर अच्छे से।
तो ये चीज़ अगर हम पहले से डिफाइन करेंगे तो मैं अपने बच्चों को जनरली बोलता हूँ कि एग्जाम जब है, जैसे कि पहले एग्जाम हमारा तीन जून का था, तो मैंने अपने बच्चों को बोला था कि तीन मई से अपने कमरों के एसी बंद कर दो, पंखे धीरे करो और, और, और टेस्ट पेपर लगाना शुरू करो। रियल टाइम में आपको आदत होनी चाहिए। रियल टाइम नहीं, नहीं होगी ना, क्योंकि देखो <clears throat> हम जिस एग्जाम के लिए जा रहे हैं वहां पे हम लोग किसी भी तरह का सरप्राइज अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। हमारा दिमाग रेडी नहीं है, हमारा अगर हमारा कॉन्सेंट्रेशन कहीं भी अगर बिगड़ा, क्योंकि अगर पचास डिग्री टेम्परेचर पे आप जाके पेपर दे रहे हो तो बहुत लाइकली चांसेस है कि आपको ब्लैकआउट हो जाएगा पानी की कमी की वजह से, टेंशन की वजह से। और होता है बच्चों के साथ, बच्चों के साथ ब्लैकआउट हो जाता है, एंग्जाइटी से बच्चे ब्लैकआउट कर जाते हैं और उनका पेपर खराब हो जाता है। अच्छे से अच्छे पढ़े लिखे बच्चे, अच्छे से अच्छे स्मार्ट बच्चे जो हैं पेपर के टाइम पे घबरा जाते हैं और ब्लैकआउट करा, करा बैठते हैं। <coughs> ठीक है, अब देखो मेंस एग्जामिनेशन होता है सितंबर दिसंबर के बीच में। अब मेंस एग्जामिनेशन बहुत अच्छा टाइम पर होता है, सितंबर में हो जाता है, तो बहुत अच्छा टेम्परेचर रहता है ऑल अक्रॉस इंडिया। फिर जो इंटरव्यू आपका फरवरी से अप्रैल के बीच में होता है। आप लोग को आवाज आ रही है, लैग तो नहीं हो रहा? ओके ठीक है। फिर फाइनल रिजल्ट जो होते हैं अप्रैल जून के बीच में डिक्लेयर कर दिए जाते हैं।
जी सर आ रही है।
अब, अब जो है अप्रैल, अप्रैल मार्च अप्रैल के बीच में कर दिए जाते हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। ये प्रीलिम्स का सब्जेक्ट है, प्रीलिम्स का सिलेबस है, आप देख सकते हो। इसमें सात सब्जेक्ट पूछे जाते हैं आपसे। प्रीलिम्स के अंदर जो है दो मार्क्स के सौ क्वेश्चन आएंगे, माइनस वन बाई थ्री के नेगेटिव मार्किंग रहेगी इसके अंदर। ये चीज बिल्कुल याद रखिएगा, नेगेटिव मार्किंग को बिल्कुल इग्नोर मत कीजिएगा। नेगेटिव मार्किंग अगर आप तरीके से काम करेंगे, आप समझ के काम करेंगे तो आपके लिए काम कर सकती है, आपके अगेंस्ट काम नहीं करेगी वो। ठीक है, तो इसके अंदर क्या क्या आएगा हमारे यहाँ पे, हमारे जो सब्जेक्ट्स हैं इसके अंदर एनवायरनमेंट आएगा, ज्योग्राफी आएगा, हिस्ट्री आएगा, पॉलिटी आएगा, साइंस एंड टेक आएगा, इकोनॉमिक्स आएगा एंड करंट अफेयर्स आएगा। इन सारे सेक्शंस को मिला के जो है, sorry guys just a minute, इन सारे सेक्शंस को मिला के जो है आपसे हंड्रेड क्वेश्चंस पूछे जाएंगे दो मार्क्स के। और मैं एक बता दूं, जो कट ऑफ रहती है जनरल के, जनरल के उसमें, जनरल की अगर बात करूं तो मैंने देखा है कट ऑफ जो है फिफ्टी फाइव, कट ऑफ जो है करीब फिफ्टी फाइव परसेंट के आसपास रहती है। फिफ्टी फाइव परसेंट, फिफ्टी फाइव से सिक्सटी परसेंट का आप मान के चलेंगे तो आपका हो जाएगा। उसी, उसी तरीके से जैसे जैसे आपकी कैटेगरी चेंज होती जाएगी वैसे वैसे डिक्लाइन होती चली जाएगी कट ऑफ भी। ठीक है, आगे चलते हैं। ये सी सेट का सिलेबस है, आप देख लीजिए एक बार, नोटिस कर लीजिए, नोट कर लीजिए। सी सेट में लैग आ रहा है क्या? ठीक है, सी सेट में आपको maths, reasoning, comprehension, interpersonal skills, decision making का पेपर आपको करना पड़ता है।
नो सर।
ये पेपर जो होता है क्वालिफाइंग इन नेचर होता है।
क्वालिफाइंग का मतलब ये होता है कि आपको इसमें बस 33 परसेंट नंबर स्कोर करने होते हैं, 33 33 परसेंट नंबर स्कोर करने होते हैं, ठीक है। इसमें आप देखो 80 क्वेश्चन पूछे जाएंगे ढाई मार्क्स के, ठीक है, माइनस वन बाई थ्री की नेगेटिव मार्किंग रहेगी। तो आप इसमें से कोई भी दो सेक्शन उठा लीजिए, मैथ्स रीजनिंग, रीजनिंग कॉम्प्रिहेंशन और कॉम्प्रिहेंशन ऑफ मैथ्स, तीनों में से कुछ भी उठा लीजिए, आपका काम हो जाएगा, ठीक है। आगे चलें, आगे चलें, नोट कर लिया,
जी सर।
ओके।
हाँ सर।
सर इंटरपर्सनल स्किल्स में क्या क्या टॉपिक आएंगे?
इंटरपर्सनल स्किल्स बेटा जनरली आपके कॉम्प्रिहेंशन के अंदर आपसे आ, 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 जो इंटरपर्सनल स्किल्स जो होती है जनरली आपके आपके जो कॉम्प्रिहेंशन होता है उसके अंदर पूछे जाते हैं कि इंटरपर्सनल स्किल मतलब हम, मैं और आप कैसे कम्युनिकेट कर रहे हैं, हमारे आपस के बीच में जो इंटरपर्सनल स्किल्स है इसको बोलते हैं इंटरपर्सनल स्किल्स, जो हम लोग कम्युनिकेट करते हैं एक दूसरे से। तो बेसिकली ये चीज इसके कोई सेपरेट क्वेश्चन आज तक नहीं देखे गए, डिसीजन मेकिंग के कोई भी सेपरेट क्वेश्चन नहीं देखे गए। ये दोनों क्वेश्चन जो होते हैं आपके कहाँ पे ले लिए जाते हैं, ये सीधे क्वेश्चन जो आपके आपके कॉम्प्रिहेंशन में डाल दिए जाते हैं, पैसिवली पूछे जाते हैं, नॉट एक्टिवली। क्लियर है बेटा?
Yes sir.
सर सी सेट का
हाँ फिर से पूछो, आपकी आवाज कट गई, कौन पूछ रहा है सी सेट के बारे में?
सर सी सेट का जो मार्क इंक्लूड करते हैं क्या प्रीलिम्स में?
नो, सी सेट एक क्वालिफाइंग पेपर है, अगर फिर अगर आप सी सेट में फेल हो जाओगे तो जीएस के पेपर चेक नहीं करेंगे आपको। आपको एट, आपको 80 में से ट्वेंटी <clears throat> आपको 80 में से 37, 33 क्वेश्चन जो है, 27 क्वेश्चन आपको करेक्ट अपीयर करने होते हैं इसके अंदर, ठीक है।
थर्टी थ्री परसेंट आना पड़ेगा।
तो ये हमारा है मॉडर्न एग्जाम का, आप देख सकते हैं इसमें हमारे लैंग-, दो, दो, दो लैंग्वेजेस कंपलसरी होती हैं, एक लैंग्वेज इंग्लिश कंपलसरी होती है और कोई भी एक ऐसी लैंग्वेज जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में डिफाइन है उसमें से आप कोई भी एक ले सकते हैं। जैसे उड़ीसा के बच्चे उड़िया ले सकते हैं, पंजाब के बच्चे गुरमुखी ले सकते हैं, आ, जो, जो जिन बच्चों ने उर्दू सीखी है वो उर्दू ले सकते हैं, मैथिली ले सकते हैं, हिंदी ले सकते हैं, तमाम तरह के सब्जेक्ट जो भी सब्जेक्ट जो भी, अ, हमारी, हमारी लैंग्वेज डिफाइंड है उसको दे सकते हैं। अब आते हैं जीएस के पेपर्स पे। जीएस पेपर वन में आपसे हिस्ट्री, ज्योग्राफी, सोसाइटी पूछा जाएगा। ये पेपर ढाई सौ मार्क्स का होगा और इसके नंबर जुड़ेंगे, इनके नंबर नहीं जुड़ेंगे। ये पेपर भी क्वालिफाइंग इन नेचर होते हैं। मैंने देखो यहाँ मैंने मेंशन कर रखा क्वालिफाइंग इन नेचर है, दैट मीन्स अगर ये दोनों पेपर क्वालिफाई नहीं करोगे तो यूपीएससी मेंस के बाकी पेपर आपके चेक नहीं करेगा। अगेन रिपीटिंग, अगर ये दोनों पेपर क्वालिफाई नहीं होते, क्वालिफाइंग पेपर को आप हल्के में ले जाते हो और गलती से इसमें आप फेल हो जाते हो, फ्लंक कर जाते हो, तो आपके बाकी पेपर यूपीएससी चेक नहीं करेगा। Is that clear? Clear everyone?
जी सर।
अब आते हैं जीएस पेपर वन।
Yes sir.
हाँ पूछिए, क्या, क्या सवाल है, पूछिए।
सर एक सर पेपर भी इंग्लिश जो है सर वो किस तरह का टॉपिक का क्वेश्चन आता है सर?
इंग्लिश, बेसिक इंग्लिश यार, बेसिक इंग्लिश, बेसिक ग्रामर पूछ लेंगे, सिनोनिम एंटोनिम्स पूछ लेंगे, कॉम्प्रिहेंशन पूछ लेंगे, प्रिसाइज राइटिंग पूछ लेंगे, बस बहुत बेसिक होती है। कोई ऐसा कोई लिटरेचर, कोई लिटरेचर, लिटरेचर वाला पार्ट कुछ भी नहीं होता इसके अंदर।
ओके सर, ओके सर।
क्लियर है? तो पेपर वन में जो है आगे चा-,
और पेपर ए
पेपर ए में आपको कोई भी कोई भी पेपर ए भी बिल्कुल सेम रहता है, वही सब रहता है, बेसिक ग्रामर पूछी जाती है आपसे, जो भी सब जो भी लैंग्वेज आप लेंगे।
पेपर ए
क्लियर है?
पेपर में पेपर में इंग्लिश भी ले सकते हैं?
नहीं, पेपर ए में नहीं, English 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 Compulsory है।
thank you sir.
पेपर ए में कोई भी आपको लैंग्वेज लेनी पड़ेगी जो कॉन्स्टिट्यूशन के कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के अंदर डिफाइंड है, शेड्यूल सेवन शेड्यूल सिक्स के अंदर, ठीक है। बाईस बाईस लैंग्वेजेस हैं, कोई ना कोई आपको डेफिनेटली आती होगी, ठीक है। और बहुत बेसिक सा बहुत बेसिक सा पेपर होता है, बहुत बेसिक सा पेपर होता है इसका, कोई ऐसा वाईफाई पेपर नहीं होता इसका, ठीक है। नाउ जीएस वन में आपको जो है हिस्ट्री, ज्योग्राफी या सोसाइटी पढ़नी पड़ेगी, ढाई सौ मार्क्स का पेपर होगा, इसके नंबर जुड़ेंगे। आगे चलते हैं। जीएस पेपर टू में आपको polity, governance, international relation, social justice, इन चार जगहों से आपके आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ढाई सौ मार्क्स का भी पेपर होता है। जीएस थ्री की बात करें तो economic development, science and technology, disaster management, internal security, environment, इन, इन पांच चीजों से आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जीएस पेपर फोर जो होता है वो होता है एथिक्स, इंटीग्रिटी एंड एप्टीट्यूड का होता है। और जीएस पेपर फाइव जो होता है वो होता है आपके एसे राइटिंग का। ये सारे जो है ढाई सौ ढाई सौ मार्क्स के होते हैं। तो जीएस के अकेले वेटेज जो होती है साढ़े बारह सौ नंबर की होती है, साढ़े बारह सौ नंबर खाली जीएस का होता है, जीएस के पांच पेपर्स होते हैं, ठीक है। उसके बाद आपका पाँच सौ नंबर का एक पेपर आता है जिसको हम ऑप्शनल बोलते हैं। एक सब्जेक्ट आप लेंगे, उसके दो पेपर आपको अपेयर करने पड़ेंगे, paper A and paper B, ठीक है। ये बहुत सारे बहुत लंबी लिस्ट है, करीब फोर्टी फोर्टी फाइव सब्जेक्ट की लिस्ट है, आप कोई भी सिलेक्ट कर सकते हैं। और किसी को ऑप्शनल के बारे में कंफ्यूजन हो तो उस पर उस पर हम बात करेंगे, क्योंकि ऑप्शनल एक बहुत बड़ा पार्ट होता है आपकी स्ट्रेटेजी का, ठीक है। और ये तो ये ऑप्शनल का पेपर जो होता है टोटल मिला के पाँच सौ मार्क्स का होता है। तो, तो आपने कितना होगा, जीएस हमारा साढ़े बारह सौ का हो गया और ऑप्शनल हमारा पाँच सौ का हो गया, कितना हो गया, साढ़े सत्रह सौ हो गए जो मैं बता रहा था। क्लियर है? नाउ आगे चलते हैं। अब हम लोग बात करेंगे, एक बार सामने आ जाइए आप लोग। अब आ,
जी सर सर मैथ्स में अ, ये मेंस।
जस्ट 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 अपने माइक म्यूट कर लो, पीछे से शोर आ रहा है, प्लीज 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 प्लीज
पैसे कुछ ना। पागल हो गया।
गाइस अपने माइक म्यूट कर लो प्लीज, पीछे से शोर आ रहा है। एक मिनट ठहरो, माइक कर देता हूँ। कौन है ये? प्रिंसी वेलकम, सीमा वेलकम. आ, आप अपने आप को प्लीज अपनी आइडेंटिटी बताइए। 57 बी डी ए सी ए से जो जुड़े हुए हैं, अपनी अपनी आप वो बताइए, मीटे अपना नाम बताइए। छवि जी वेलकम. आप सारे बच्चे ने जुड़े, हाँ आप लोगों ने माइक म्यूट कर लिया, बहुत बहुत धन्यवाद आपका, आप लोगों का। अब आप लोगों के कोई कोई क्वेश्चन है तो प्लीज मेरे से चैट बॉक्स में पूछना शुरू कीजिए। ऑप्शनल के बारे में, हिंदी मीडियम इंग्लिश मीडियम के बारे में, आंसर राइटिंग कैसे करनी है, तमाम तरह की जो भी क्वेश्चन आपके दिमाग में है प्लीज अपने चैट बॉक्स में डालना शुरू कीजिए आप। हाँ हमारे पास बहुत सारे क्वेश्चंस आने शुरू हो चुके हैं, बहुत अच्छी बात है।
आ, कहाँ कहाँ पे है, एक मिनट। अभिमन्यु सोनी सर रीजनिंग में भी, रीजनिंग भी आती है क्या? हाँ जी अभिमन्यु जी रीजनिंग आती है। एप्टीट्यूड का मतलब होता है आपकी लर्निंग कैपेसिटी, आपकी, आप कितनी कितनी लर्निंग कैपेसिटी करते हैं। Sir is there a possibility that C SAT clear ना हो? <laughs> नहीं नहीं, सी सेट क्लियर अगर क्वालिफाई नहीं करोगे तो आपका जीएस का पेपर चेक नहीं करेंगे। और सी सेट से घबराओ मत। महिमा छाबड़ा, आप किस तरह की बुक्स की सजेशन मांगते हैं, क्योंकि हम, हमने छब्बीस सब्जेक्ट डिस्कस करें, कौन कौन सब्जेक्ट चाहिए? आ, राहुल जी मैं आपको सी सेट की पर्सनली आपको मैं बताऊंगा किस तरह से सी सेट अप्रोच करना है। सी सेट में आप न्यूज़पेपर पढ़ना शुरू कर दीजिए। न्यूज़पेपर को जब कॉम्प्रीहेंड करेंगे तो कॉम्प्रीहेंशन आपका ऑलरेडी बहुत बेहतर हो जाएगा, और कॉम्प्रीहेंशन जो होता है more than fifty percent of the paper होता है। तो खाली अगर आप वो भी कर लेंगे तो चालीस पचास, चालीस पचास, पैंतालीस क्वेश्चन आप आराम से अपीयर कर पाएंगे उसके अंदर, ठीक है। आ, संदीप चौधरी जी बात कर रहे हैं, मैं यूपी पीसीएस के लिए अप्लाई करना चाहता हूँ। संदीप चौधरी जी कहाँ पर हैं आप? एक बार अपना हाथ रेज कीजिए, आप मुझे दिख नहीं रहे हैं आप, काफ़ी भीड़ है, काफ़ी लोग हैं आज हमारे पास। संदीप चौधरी जी एक मिनट, कहाँ पर हैं आप? अभी आप दिख रहे थे। ओके, महिमा छाबड़ा जी, आप किस तरह की बुक्स की आप मांग, मांगना चाहते हैं, किस तरह की बुक्स आप चाहते हैं, प्लीज थोड़ा सा एलेबोरेट कीजिए। और आपने पूछा what about anthropology optional, कौन है? जया जी कहाँ पर हैं आप, प्लीज सामने आइए एक बार। जया जी आप मुझे दिख रही हैं, कहाँ थी? ओके संदीप चौधरी जी आपके पास मैं अभी आ रहा हूँ। Jaya ji, yes Jaya, Jaya ji please unmute कीजिए अपने आप को और अपना क्वेश्चन पूछिए आप, क्योंकि आपने अच्छा क्वेश्चन पूछा है बहुत। Jaya Thukral ji please come ahead and please ask your question. Hi hi.
Yeah, hello sir, hi. Sir, actually I was very confused about optional. मेरी आपसे बात भी हुई थी. So I was taking history as an optional, but then uh, my friend,
Okay okay, Jaya Thukral DRC, correct? Okay okay, that that okay.
right, right, DRC, Daulat Ram College, right.
तो uh, आपका बैकग्राउंड क्या था? uh, मेरी, क्योंकि मेरी बहुत बच्चों से बात चलती है, थोड़ा सा आप रिमाइंड करा दीजिए प्लीज।
Sir, economics honours किया हुआ मैंने।
इकोनॉमिक ऑनर्स किया हुआ ना, तो why you are want why why you want to opt for this anthropology? आपके पास ट्वेल्थ में बायोलॉजी थी, इलेवन ट्वेल्थ में बायोलॉजी थी?
नहीं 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 सर नहीं थी but the main reason is कि I heard from many from many people कि एंथ्रोपोलॉजी का सिलेबस बहुत ही लिमिटेड टाइम पीरियड में हो जाएगा और उसकी बहुत बार रिविजन भी हो सकती हैं एंड सोशल इश्यूज उसमें हिस्टोरिक एवोल्यूशन मैन का थोड़ा हिस्टोरिकल पार्ट है, थोड़ा सोशल पार्ट है, बायोलॉजी पे थोड़ा एम्फेसाइज ज़्यादा किया हुआ है उन लोगों ने।
हाँ अग्रीड। देखिए अब मैं अब मैं आपके आंसर को, हाँ
बट बट अगर अगर पढ़ने के बाद जी।
हाँ आप पूरा क्वेश्चन पूछ लीजिए, सॉरी मैंने आपको इंटरप्ट कर दिया, प्लीज गो अहेड।
तो अगर पढ़ने के बाद सर बेसिक पढ़ने के बाद इंटरेस्ट अगर डेवलप हो जाता है in case because I have started studying for the anthropology as well, so can we take it as an optional? इधर मैं साइंस बैकग्राउंड से नहीं हूँ सर।
No problem. देखिए एंथ्रोपोलॉजी और सोशियोलॉजी की दो दो सब्जेक्ट्स की मैं बात करता हूँ यहाँ पे। सोशियोलॉजी वाले काफ़ी बच्चे होंगे इसके अंदर, मैं समझता हूँ होते हैं, सोशियोलॉजी के बच्चे बहुत होते हैं।
देखो एंथ्रोपोलॉजी का जो पेपर है, पेपर वन और पेपर टू, पेपर वन में आपको पूछा जाएगा physical anthropology and paper one का जो सेकंड पार्ट होगा उसके अंदर पूछा जाएगा आपसे आर्कियोलॉजी के बारे में, बेसिकली फॉसिल्स के बारे में, ठीक है। Paper two is totally based on sociology, like Indian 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 tribals के बारे में पूछा जाएगा उसके अंदर, और जो और, और पूछा जाएगा इंडियन सोसाइटी के बारे में। तो anthropology is no doubt is a very good optional, provided आपकी आपकी इलेवन ट्वेल्थ की बायोलॉजी आपकी स्ट्रांग होनी चाहिए। इसके लिए आप मेरे से पर्सनली कनेक्ट कीजिएगा, मैं आपको पर्सनली बहुत अच्छे से गाइड कर दूंगा, बिकॉज मैंने एंथ्रोपोलॉजी से खुद से जो है मेंस आंसर मेंस लिखा हुआ है और इंटरव्यू अपीयर किया हुआ है, ठीक है। तो कोई दिक्कत नहीं आएगी इसके अंदर, बहुत अच्छा सब्जेक्ट है, प्रोवाइडेड आपका इंटरेस्ट क्रिएट होना जरूरी है इसके अंदर। और आपने जो बात बोली सब्जेक्ट सीरियसली लिमिटेड है, क्वेश्चन इसमें रिपीटेटिव होते हैं, ठीक है, ठीक है जया। अगला क्वेश्चन मैं लेता हूं आप बच्चों का। आप आ, एक बच्चे ने है पायल, पायल, पायल ने कोई, एक मिनट, मैं पहले संदीप जी का, संदीप जी कहाँ पर हैं आप? आप मुझे दिखे थे अभी। संदीप जी आप यूपी पीसीएस अप्लाई करना चाहते हैं, आपकी एज कितनी है? संदीप जी कहाँ पर हैं आप? आ, एक बार अपना हाथ रेज कर लीजिए आप, मुझे दिख जाएंगे आप। ओके अभी यहीं पे थे। संदीप जी आप सुन पा रहे हैं मेरे को? Okay I think he is not here, I think he has left, no no problem. तो गाइज अगला जो चीज़ है हमारे पास, आ, पायल जी ने हमसे पूछा है कि sir if you take Hindi as our medium, speak on interview graduation subject definition definition in English. हाँ देखिए, बहुत सारे बच्चों का ये क्वेश्चन रहता है कि सर मैं अगर इंग्लिश मीडियम से पेपर करूंगा तो क्या मैं हिंदी में अपीयर कर सकता हूँ इंटरव्यू? नहीं। और इसका उल्टा क्वेश्चन पूछा है पायल जी ने कि अगर हम क्या मैं हिंदी से पेपर दूँ तो वहाँ पे इंग्लिश में, बिल्कुल ऐसा कर सकते हैं। इंग्लिश, हिंदी, तमिल, तेलुगु जिस मर्जी में जाके आप इंटरव्यू दे के आइए, वहाँ पे इंटरप्रेटर्स बैठे होते हैं। That is just a language. Language का मतलब क्या होता है? लैंग्वेज का मतलब होता है कम्युनिकेट करना है। मैं कुछ बोलूँ आपको समझ में आ जाए, that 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 is language. आप जिस जिस लैंग्वेज में सबसे अच्छा समझा सकते हैं वो लैंग्वेज आप फॉलो कीजिए और आप आप डेफिनेटली उसके अंदर बहुत अच्छा कर सकते हैं। ऐसी कोई मैंडेटरी नहीं है कि आपने English English English
Communication between sender and receiver.
English medium,
Sir हम लोग बोथ यूज कर सकते हैं क्या, हिंदी इंग्लिश बोथ?
हाँ कोई कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। बस ये है कि जो भी यूज करें सामने वाले को चीज समझ में आनी चाहिए, ठीक है। तो अपना एक्सप्रेशन जो हो बहुत बेहतर तरीके से बोलना है, ठीक है। एक कबीर दास का दोहा मुझे याद आता है यूपीएससी के पर्सपेक्टिव से, मुझे लगता है कि यूपीएससी के लिए उन्होंने लिखा था, बोली एक अनमोल है जो कि बोले जान, लिए तराजू तोल के फिर मुख बाहर आने, ठीक है। ये कबीर दास ने एक बात बोली थी जो मुझे लगता है कि यूपीएससी का उन्होंने देख लिया था कि इंटरव्यू होगा आगे चल के, तो मैं उनके लिए एक बात बोल देता हूँ, तो उनके लिए बात बोली गई है। आपको जो बोलना है बोलिए, आप हिंदी बोलिए, इंग्लिश बोलिए, आप तेलुगु, तमिल, तेलुगु, मलयालम बोलिए, no problem, no problem at all, but आपकी बात आगे कम्युनिकेट होनी चाहिए, ठीक है।
Okay.
दैट इज द थिंग, ठीक है। अगला क्वेश्चन है ईशान, ईशान मित्तल का, जीएस मिनिमम मार्क्स कितने होते हैं भाई?
Okay.
थर्टी थ्री परसेंट, ठीक है। What about geography optional? Malvika Patnaik, कहाँ पर हैं आप? एक बार अपना हाथ रेस कीजिए मालविका जी।
आ, कहाँ हैं आप, नजर नहीं आ रही।
Yes sir.
आ, मालविका, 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 ओ गॉड, इतने सारे बच्चे हैं आज तो, अच्छी बात है, तो बहुत सारे बच्चे हैं, बहुत सारे बच्चों को फायदा मिला। मालविका जी कहाँ हैं आप? चलिए कोई, तो आप मुझे सुन पा रही हैं ना?
Yes sir.
ठीक है, मैं आपको, मैं आपको एड्रेस करता हूँ।
Hmm.
आपका बैकग्राउंड क्या है इसमें? आपका, आपका, आपका ग्रेजुएशन किस चीज़ में है?
Uh, engineering, electrical engineering.
इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग। और कहाँ से करी है आपने electrical engineering?
Uh, government college of engineering Odisha से।
Odisha. आप रहती भी वहीं पर हैं? अच्छा, आपसे अभी तो मेरी बात हुई है मालविका जी, ठीक है। आप उड़ीसा में कहाँ रहती हैं? और, और आप शायद गवर्नमेंट सर्वेंट भी हैं, if I am not wrong.
केउंझर में। No no no, I am not doing job.
Okay, you are not doing journey, क्योंकि हमारे पास एक और बच्ची आई थी, उनका सेम प्रोफाइल था, वो उड़ीसा गवर्नमेंट में as a, uh, electrical engineer employed हैं, तो मुझे लगा आप वही हैं। ठीक है, तो मालविका जी देखिए, geography is a very good optional, ठीक है, और ज्योग्राफी, ज्योग्राफी का प्रोज एंड कॉन्स मैं आपको बता देता हूँ।
No.
रेस्ट आपकी खुद की कॉल रहेगी कि आप इसको लेंगी या नहीं या ड्रॉप करेंगी। पहली चीज़, आ, पहली चीज़, ज्योग्राफी एक बहुत वास्ट सिलेबस है, अगर आप उसको, अगर आप उसको लेती हैं तो आपका जीएस पेपर वन में और जीएस पेपर थ्री में सीधा सीधा फायदा मिलेगा। आ, दूसरा फायदा आपको उसको, इसको आपको मिलेगा, आपको कम से कम तीस परसेंट सिलेबस आपका कवर हो जाएगा, प्रीलिम्स का ऑलमोस्ट कवर हो जाएगा in the, in the first instance. दूसरी चीज ज्योग्राफी की इज ए टेक्निकल थिंग, अगर आप लिखेंगे तो नंबर मिलते हैं, नो डाउट नंबर मिलते हैं। अब आते हैं कॉन्स पे। ज्योग्राफी सबसे सारे सब, अगर पंद्रह हजार बच्चे करीब अगर ऑप्शनल मेंस का एग्जामिनेशन दे रहे हैं तो करीब पाँच हजार बच्चे या चार हजार बच्चे जो है ज्योग्राफी से अकेले होते हैं। तो नेचुरल से बात है, कटिंग कटिंग एज कॉम्पिटिशन हो जाता है इसके अंदर। ज्योग्राफी इतना बड़ा डोमेन है कि उसमें क्वेश्चन, नए क्वेश्चन बनने की हमेशा संभावनाएं रहती हैं, ठीक है। तो ज्योग्राफी का जो क्वेश्चन पेपर है पिछले पाँच साल के जो मैं दे-, मैं देखता आया हूँ ऑप्शनल के, बहुत डेप्थ में ले जा चुके हैं, बहुत डेप्थ में ले जा चुके हैं। तो आपको जो है जो स्टडीज जो करनी पड़ेंगी बहुत बहुत डेप्थ में जाके करनी पड़ेंगी, और ये कम से कम तीन से चार महीने आपके लगेंगे इसके अंदर, ठीक है। इसके लिए जो बेसिक बुक्स मैं आपको, मैं आपको सजेस्ट करता हूँ, फिजिकल ज्योग्राफी के लिए सविंदर सिंह को फॉलो कर सकती हैं आप, ठीक है। एनवायरमेंटल ज्योग्राफी के लिए सविंदर सिंह को फॉलो कर सकती हैं, और तमाम तरह की बुक्स है। मैप, मैप, मैप पे आपका हाथ बहुत स्ट्रांग होना चाहिए। ये सारी चीजें हैं ज्योग्राफी ऑप्शनल को लेके। क्लियर हो गया मालविका बेटा? और कोई क्वेश्चन है? कोई और ऑप्शनल दिमाग में हो?
Yes sir.
क्योंकि इलेक्ट्रिकल
Sir, what is about psychology?
नो साइकोलॉजी के लिए देखो, अब साइकोलॉजी में जो बच्चे बैठते हैं पेपर देने के लिए वो कहीं ना कहीं से साइकोलॉजी से ग्रेजुएट होते हैं, ठीक है। साइकोलॉजी जो बच्चे लेते हैं आउट ऑफ द इंटरेस्ट लेते हैं। मैं बोलता हूँ साइकोलॉजी पढ़ो, पर एक बार सिलेक्शन करा लो उसके बाद पढ़ो। साइकोलॉजी में अगर आप साइकोलॉजी बैकग्राउंड से नहीं आ रहे, क्योंकि साइकोलॉजी में कई तरह की कॉग्निटिव, कॉग्निटिव थियरीज होती हैं, और जो बच्चा यूनिवर्सिटी में पढ़ के आ रहा है और एक आप खुद से ऑप्शनल तैयार कर रहे हो, दोनों में डिफरेंस नहीं आ जाएगा।
हाँ। जी।
आप समझिए इस चीज़ को, ये, ये टेक्निक, ये टेक्निकलिटी आप समझिए।
Yes sir.
काफ़ी बच्चे साइकोलॉजी को लेके मेरे से क्वेश्चन पूछ चुके हैं, इंक्लूडिंग, अ, अ, रिचा जी जो अभी आर एस दुबे जी के, अ, प्रोफाइल से हम, अ, यहाँ पे एडेड हैं, इन्होंने भी मुझसे पूछा, पूछा था आपके सामने जो बच्चा बैठा है, जो आपका, आपका जो कॉम्पिटिटर होगा कौन होगा? वो कोई ना कोई किसी ना किसी कॉलेज का ग्रेजुएट होगा जिसने तीन चार साल, अ, तबीयत से अच्छे से पढ़ी होगी।
Psychology.
कोई और ऑप्शनल दिमाग में हो आपके?
जी सर।
Sociology is very good, very good, in fact in fact better than better than geography.
Sociology.
Sociology में सबसे अच्छी बात क्या है कि दो महीने, दो दो से सवा दो महीने में कवर हो जाएगा, पहली चीज।
Okay sir.
दूसरी चीज, आपका जीएस पेपर वन में इंडियन सोसाइटी आएगा, वहां पे आपको हेल्प करेगा। जीएस पेपर टू में आपका सोशल जस्टिस आएगा, वहां पे हेल्प करेगा। जीएस पेपर थ्री में इकोनॉमिक इकोनॉमिक डेवलपमेंट के अंदर एग्रीकल्चर का सेक्शन आएगा, वहां पे आपको हेल्प करेगा। जीएस पेपर फोर में मॉरल थिंकर्स आएंगे, तो वहाँ वहाँ पे वहाँ पे उनकी थ्योरीज काम आ जाएंगी। एसए पेपर में एक एक ऐसे डेफिनेटली आपका सोशियोलॉजिकल बेस से होता ही होता है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कितने फायदे हैं इसका।
जी सर।
प्रीलिम्स में कोई फायदा नहीं आएगा, बट मेंस में बहुत फायदा आएगा। दो महीने में कवर हो जा दो दो महीने में कवर हो जाता है वो सोशियोलॉजी।
सर बुक्स क्या क्या फॉलो करने पड़ेंगे?
बुक्स के लिए आप स्टार्ट कर सकती हैं एनसीईआरटी इलेवन ट्वेल्थ क्लास से, और, और उसके बाद के लिए आप मेरे से पर्सनली कांटेक्ट कर सकती हैं। मैं आपको आप, अभी मैं आपका अभी क्लास में नंबर छोड़ दूंगा, आप मेरे से जब भी एक बार अपॉइंटमेंट लेके आप मेरे से बात कर सकती हैं। मैं आपको थ्रू थ्रू एंड थ्रू सारी चीज़ें समझा दूंगा, ठीक है। अभी और भी बच्चों के बहुत सारे क्वेश्चन हैं, मुझे वो भी एड्रेस करने हैं, ठीक है। Any any more any more option you want to discuss with me?
Thank you.
Sir,
किस किसी ओके, किसी और बच्चे को कोई और ऑप्शन डिस्कस करना है तो प्लीज पूछ लें मेरे से अभी के अभी।
No sir, no sir, it's okay.
sir, political science.
पॉलिटिकल साइंस किसने पूछा? मानस। मानस देखो, पॉलिटिकल साइंस एक बहुत शानदार सब्जेक्ट है, पर साथ साथ बहुत बड़ा है।
Yes, sir.
और जो पॉलिटिकल साइंस का जो सेकंड पार्ट है, पी एस I R बोलते हैं इसको, political science and international relation relation.
हाँ.
तो हम लोग रहते हैं उस कंट्री में जहाँ पे हमारे मोदी जी हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं, ठीक है।
International Yes, sir.
और और जिस हिसाब से पिछले पाँच से छः पाँच से छः साल के अंदर हमारा जो डायनामिक चेंज, जो हमारे इंटरनेशनल रिलेशन के डायनामिक चेंज हुए हैं, आप समझ सकते हो पेपर टू उसका हर साल हर साल अपडेट हो जाता है।
Yes, sir. Yes.
तो अगर आपके पास पॉलिटिकल साइंस की डिग्री है, आपका बैकग्राउंड क्या है?
Yes.
पॉलिटिकल साइंस। अगर आपके पास बैकग्राउंड डिग्री है then go for political science, अगर नहीं है तो डोंट डोंट टच इट, ठीक है।
Political science, sir.
Any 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 more optional, कोई और बच्चा कोई और ऑप्शनल के बारे में डिस्कस करना चाहता है?
Yes, sir.
Sir zoology.
Zoology, Abhimanyu, zoology is perfectly safe.
Sir zoology.
आप, मैं आपका प्रोफाइल जानता हूँ।
Yes sir.
जूलॉजी साइंस बेस्ड जितने सब्जेक्ट होते हैं, ठीक है, साइंस बेस्ड, उनमें नंबर खूब अच्छे से आते हैं।
जी सर।
इतने अच्छे आते हैं कि कि, कि यूपीएससी को स्केल करके नीचे लाने पड़ते हैं नंबर, स्केलिंग करनी पड़ती है। जूलॉजी इज परफेक्ट। जूलॉजी में अगर आपकी बायोलॉजी की नॉलेज इलेवन ट्वेल्थ की ठीक ठाक है तो बायोलॉजी जिसने बायोलॉजी इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ी है उसके पास चार ऑप्शन निकल के आते हैं, agriculture, anthropology, zoology and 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 botany.
जी सर। जी सर।
ये चारों सब्जेक्ट वंडरफुल है।
बॉटनी।
बस आपको जो है अपनी अपने अपने जो है ना नैन चक्षु जिसे बोलते हैं, जिसको बोलते हैं ना अपनी अपनी आंखें 360 डिग्री को खोल के रखना है, और कहीं ना कहीं से अपने जो वो होते हैं, जो पैटर्न है यूपीएससी का, जो जो जिस पैटर्न में वो पेपर पूछ रहा है उस पैटर्न को डिकोड करने की कोशिश कीजिए, पेपर आराम से क्वालिफाई हो जाएगा, बहुत आराम से क्वालिफाई हो जाएगा।
जी सर। जी सर।
Any more any more optional questions?
जी सर।
कोई और ऑप्शनल क्वेश्चंस हैं?
ऑप्शनल ऑप्शनल चूज कैसे करें सर जो अभी तक सेट नहीं है, जस्ट बिगिनर।
अभय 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 कुमार जी, आपने पूछा सवाल? ये सवाल किसने पूछा? नाम ना अभय जी, आपका आपका बैकग्राउंड क्या है?
Yes sir.
सर अभी बीटेक कर रहे हैं, फर्स्ट ईयर कंप्लीट हुआ।
फर्स्ट ईयर कंप्लीट हो तो बेटा अभी रुक जाओ, क्योंकि जब तक आपकी बीटेक पूरी होगी तब तक हो सकता है ऑप्शनल ऑप्शनली हटा दे यूपीएससी। ठीक है, अभी आपको जो फोकस करना है, जो भी बच्चे इस टाइम पे फर्स्ट ईयर में है, आप लोग एक चीज सोचिए, एक चीज समझिए कि बी एस बासवान कमेटी की रिपोर्ट जो है गवर्नमेंट के पास, डीओपीटी के पास टेबल्ड है। जिस दिन वो अप्रूव हो जाती है उस दिन उस दिन से ऑप्शनल ऑप्शनल हट जाएगा। अभी एक दो साल तक नहीं हटने वाला, अगले दो मतलब 2023 तक कोई एक्सपेक्टेशन नहीं है, पर 2024 में जो बच्चे पेपर देने जा रहे हैं वो ऑप्शनल ना पढ़ के वो अपने जीएस पे ध्यान दें। अभी क्लियर हो गया बेटा?
Sir commerce and accountancy.
कौन पूछ रहा है? विशान, अगर आपके पास मेंटोर्स हैं और आपकी कॉमर्स कॉमर्स एंड अकाउंटेंसी बहुत ज़बरदस्त है तो आप लीजिए उसको, कोई दिक्कत नहीं है, नंबर बहुत अच्छे आते हैं।
Yes sir.
इसका एक ही तरीका है, पिछले पाँच साल के पेपर को प्रिंट आउट लीजिए और पहले अपने आप को देख देखिए और समझिए कि कितना आपको उसमें से एक्चुअली में आ पा रहा है, क्योंकि कॉमर्स में नंबर आएंगे तो पूरे आएंगे या तो जाएंगे तो पूरे जाएंगे।
Sir commerce मतलब बिजनेस का ही है, बिजनेस स्टडीज है सर, या फिर मतलब पूरा कुछ और भी है इसके अंदर?
आ, इसके लिए सिलेबस रेफर करो, U P S C dot G O V dot I N पे आपको सिलेबस मिल जाएगा, उस, उस सिलेबस को देखो, सिलेबस को पढ़ो अच्छे से, उसके बाद take a decision. Clear? Any more questions on optionals?
हाँ जी sir.
History, Pooja ji, why history?
Sir history.
आपका बैकग्राउंड क्या है बेटा?
Sir pol science है और मास्टर्स मैं पब्लिक एड में कर रही हूँ।
And you are going for and you are going for history, ऐसा क्यों?
सर मेरा इंटरेस्ट ज़्यादा हिस्ट्री में है।
अच्छा, इसको जस्टिफाई कैसे करोगे इंटरव्यू में कि एक तरफ आपके पास मास्टर्स पबएड में है, आपके पास बैचलर्स आपकी pol science, pol science Delhi university से आपकी, कौन से कॉलेज से?
Yes sir. सर मैंने अ, क्या कहते हैं एनआईओएस से किया था, मतलब ओपनली किया था।
है अच्छा, नहीं आपकी ग्रेजुएशन मैं पूछ रहा हूँ, कहाँ कहाँ से है आपकी ग्रेजुएशन?
सर नॉन कॉलेज से किया था मैंने।
अच्छा, तो आपने एनआईओएस से किया ना, तो आपने पॉल साइंस उसमें लिया था, उसके बाद पबएड में आप, आप एम एम ए। देखो यार, सिंपल सी बात है, एनआईओएस में जो जो माहौल होता है वो माहौल आ, मैं समझ गया कि आप why you are going for history, because आपके पास जो आपने जो पढ़ाई करी है खुद से करी है, जो आप जो आपने सीखा खुद से सीखा है, ये चीज़ मैं अग्री करता हूँ, इसलिए आप उस तरफ जा रहे हैं।
Yes sir.
बट अगर आपने पॉल साइंस और पबएड में से कुछ किया है तो ज़्यादा अच्छा रहेगा कि आप इन दोनों सब्जेक्ट को फर्स्ट प्रायोरिटी दें।
Yes.
ठीक है, पबएड को भी दे सकती है, पॉल साइंस को भी दे सकती हैं। Even PubEd is much better than pol science, it is controllable in nature, पहली चीज़। ठीक है, पॉल साइंस थोड़ा सा आउट ऑफ कंट्रोल चला जाता है क्योंकि आईआर का जो फंक्शन है उसके अंदर बहुत ज़बरदस्त तरीके से होता है। ठीक है, रही बात history, history is a good optional, पर हिस्ट्री में दिक्कत क्या है कि हिस्ट्री में क्या होता है कि एक क्वेश्चन पूछ रहा हूँ आपसे, आप सभी बताइए, who was Bhagat Singh? History को लेके भगत सिंह कौन थे? Freedom fighter.
Freedom fighter.
मैक्सिमम लोग यही बोलेंगे फ्रीडम फाइटर, बट हमारी कुछ किताबें बोलते हैं कि वो एक्सट्रीमिस्ट रिवोल्यूशनरी थे। आप लिख के आओगे फ्रीडम फाइटर और जो जो और जो आपका चेकर बैठा है उसने पढ़ा है रिवोल्यूशनरी, नंबर किसके कटेंगे?
नंबर आपके नंबर आपके कटेंगे ना बच्चों।
हमारे।
और यहाँ और यहाँ पे अगर आपका एक नंबर कम हो जाता है, अगर आप वन थाउजेंड से ट्रिपल नाइन पे आ जाते हैं तो आपकी रैंक ट्वेंटी रैंक पे चल जाती है करीब करीब।
और क्या।
तो कंपटीशन तो टफ है, तो हम ऐसा ऐसी गलती तो नहीं कर सकते, बिकॉज हिस्ट्री में क्या होगा ना बेटा पूजा, हिस्ट्री को जीएस तक पढ़ने लिमिटेड में बहुत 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 ठीक है, पर जब आप वर्ल्ड हिस्ट्री में घुसोगे जैनन माथुर नॉर्मन लोवे जैसी बुक्स को लेके, जब आप सुमित सरकार जैसी बुक्स को लेके मिडिवल इंडस्ट्री में, मिडिवल इंडिया में उतरोगे, आर एस शर्मा जैसी बुक को लेके आप एंशिएंट इंडिया पढ़ोगे, तो आपके पास इतना कंटेंट हो जाएगा कि आप उसे कंपाइल करने में थोड़ा टाइम लग जाएगा। तीन से चार महीने लगेंगे डेडिकेटेडली। अगर आप कर सकते हो तो कर लो, मैं आपको पूरा गाइड कर दूंगा, क्योंकि मेरे पास फर्स्ट जब मैंने इंटरव्यू अपेयर किया था, मैंने हिस्ट्री ऑप्शन से भी पढ़ाई करी थी, मैंने हिस्ट्री ऑप्शन पूरा पढ़ा हुआ है, तो मैं आपको पूरा हेल्प कर सकता हूँ उसके अंदर।
सर आपने कौन सी वेबसाइट बताई?
UPSC dot UPSC dot UPSC dot G O V dot I N, UPSC की ऑफिशियल वेबसाइट है, इस पर आपको सिलेबस मिल जाएगा पूरा, ठीक है।
कॉमर्स। हाँ जी।
Any more questions on optional?
ठीक है sir.
कोई और ऑप्शनल पे कोई और है? कोई ऑप्शनल पे कोई क्वेश्चन है किसी को? क्लियर है? आगे चलते हैं। अब अगला है Krishna Vijay sir, the main GS paper written in the Bengali version. आप लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, बंगाली में लिख लो आप, कोई दिक्कत नहीं कृष्णा। नहीं, एवेल्युएशन में कोई दिक्कत नहीं आएगी। जो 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 बंगाली जो जो बंगाली में लिखेगा उसको बंगाली लोग ही चेक करेंगे, बंगाली टीचर ही चेक करेंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी। Then Manas, dear sir I am ready for political science student, but ठीक है, मैंने आपको ऑर्डर, मैंने मानस का जो है ऑर्डर कर, मतलब आपको मैंने समझा दिया क्या है, ठीक है। Abhimanyu Soni sir, I am very weak in maths and reasoning. I am I am Abhimanyu ji आप परेशान मत होइए, you are under my guidance, आपकी कोई चीज़, कोई किसी भी चीज़ में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, डोंट वरी, ठीक है, डोंट वरी अबाउट इट।
जी ओके सर।
किसी देखो इस इस पेपर में डर जो है ना, डर ज्यादा, डर बहुत बुरी चीज़ है। इस पेपर में डर बहुत बुरी चीज़ है, डरना किसी से नहीं है, क्योंकि डरने वाली कोई चीज़ नहीं है, ठीक है। Fears are not good for good for grades, बोलते हैं थ्री इडियट्स में बोलते हैं ना, रणछोड़ दास, तो same here, same same applies here also, ठीक है।
जी sir. जी sir.
Then thank you sir, okay हाँ ठीक है सर, ओनली इंटरव्यू में इंग्लिश यूज कर सकते हैं, आ, ठीक है, हाँ जी कर, अनिल कुमार जी, अनिल कुमार जी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
All is well.
आ, पायल पूछ रही मैथ्स ऑप्शनल, पायल जी कहाँ पर हैं आप? मैथ्स ऑप्शनल कैसे कर, आ, आपका बैकग्राउंड क्या है पायल जी? पायल जी आप हैं
सर? सर बीएससी मैथ्स होना सर मेरा बैकग्राउंड।
कहाँ से, कहाँ से किया है पायल जी आपने बीएससी?
Sir Ranchi Ranchi.
रांची। अच्छा, आज सुबह मेरे आपसे बात हुई है दोपहर को? अच्छा, आपसे, आपसे, आपसे बात नहीं हुई।
No sir, no sir.
देखो आज मेरी, आज मेरी झारखंड में रांची से ही बात हुई है किसी की, मेरी, मेरी बात हुई, उनके पास भी मैथ्स ही था, वो एमएससी मैथ्स थी जो मैडम थी। आ, देखिए मैथ्स, मैथ्स ऑप्शनल बहुत अच्छा सब्जेक्ट है, प्रोवाइडेड आप उसे कर पाएँ। आप सबसे अच्छा तरीका इसके लिए रहेगा पायल जी, आप U P S C dot G O V dot I N पे जाइए, सिलेबस डाउनलोड कीजिए और पिछले पाँच छः साल का पेपर डाउनलोड कीजिए। उसके बाद क्या होता है, हाईलाइट, हाईलाइटर्स आते हैं, हाईलाइटर्स पता है ना, हाईलाइटर पेन आते हैं ऐसे, तो जो जो चीज उन सबका प्रिंट आउट लीजिए।
Yes sir. Hmm
ये ऑनलाइन मत करिएगा, ऑनलाइन हम लोग पढ़ने की आदत कैपेसिटी नहीं है हम लोगों की, आप इसे ऑफलाइन कीजिएगा।
आप क्या करिए, पुराने साल के पुराने पाँच साल के पेपर निकालिए, 2013 के बाद के पेपर निकालिए मैथ्स के, और अपना सिलेबस निकालिए। जितनी चीज़ें आपको आती हैं उन, उनको आप हाईलाइट कर दीजिए, जितनी चीज़ें नहीं आती उसको किसी और कलर से हाईलाइट कर दीजिए, ठीक है। उसके बाद जो चीज़ नहीं आती है उस पर थोड़ा सा आत्मचिंतन कीजिए, थोड़ा सा इंट्रोस्पेक्ट कीजिए, क्या आप उसे कर सकती हैं कि नहीं कर सकती हैं। अगर कर सकती है तो मैथ्स ऑप्शनल से अच्छा कोई ऑप्शन नहीं है। मैथ्स ऑप्शन में बहुत अच्छे नंबर आते हैं, बहुत फैंटास्टिक नंबर आते हैं। और अगर नहीं, अगर दिक्कत हो तो आप मेरा, मैं भी नंबर डालूंगा, आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, आपकी हेल्प कर दूंगा इसके अंदर, ठीक है। हाँ जी, आगे पूछ, आ, आ, आगे चढ़ते हैं। Pooja Singh, how will be, मैंने हिस्ट्री का बता दिया है।
Thank you sir.
आ, सत्यनारायण पूछ रहे हैं ऑप्शनल ए ऑप्शनल बी दोनों अलग होते हैं। नहीं बेटा, एक ही सब्जेक्ट के दो पेपर को, एक ही सब्जेक्ट को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया जाता है और उसी में से पूरा सवाल, पूरा पूरा सिलेबस, सिलेबस पूछा जाता है, ठीक है। आ, Prakash Kumar, I am Odisha and have finished my diploma.
सुनना ले बेटा।
Sir I am from Odisha, I have finished my diploma in GNM and ठीक है, basic two year of nursing and could give UP degree is my optional sociology, ठीक है। आ, प्रकाश कुमार जी आप कहाँ पर है? अपना क्वेश्चन एक बार मेरे से डायरेक्टली पूछिए, आपका जो क्वेश्चन है मुझे समझ नहीं आ रहा, कॉम्प्रिहेंड नहीं हो पा रहा। प्रकाश जी आप हैं क्लास के अंदर? हाँ जी प्रकाश, हाँ प्रकाश नायक जी पूछिए, कंटिन्यू कीजिए, क्या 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 क्वेश्चन है आपका?
Yes sir.
हाँ जी प्रकाश।
सर मैं जो डिग्री नर्सिंग में क्या क्या है तो is it possible to give a UPSC exam that is nursing degree?
yes, को, कोई भी डिग्री आपकी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से तो है ना? हाँ तो आप दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है।
या
सोशियोलॉजी क्यों ले रहे हो? नर्सिंग बैकग्राउंड से हो तो बायोलॉजी तो पढ़ी होगी आपने, तो फिर आप सोशियोलॉजी क्यों जा रहे हो?
yes sir.
आप एंथ्रोपोलॉजी, एग्रीकल्चर, बॉटनी, जूलॉजी देखो, इनमें से देखो कोई भी।
But sociology also our paper.
यस सोशियोलॉजी देखो, सोशियोलॉजी देखो, देखो जो बच्चा सोशियोलॉजी ले रहा है उसके पास अगर बैकग्राउंड है, उसका, उसका बैकग्राउंड बच्चे का अगर बायोलॉजी का है तो मैं उसको एंथ्रोपोलॉजी सजेस्ट करता हूँ, क्योंकि दोनों ही, दोनों ही चीज़ें उसकी एड्रेस हो जाती है इसके अंदर, उसका शौक भी पूरा हो जाता है और उसकी स्किल भी काम आ जाती है। और यहाँ पे हम सोशियोलॉजिस्ट या एंथ्रोपोलॉजिस्ट बनने नहीं आए हैं, यहाँ पे हम सिविल सर्वेंट बनने आए हैं, और जो भी रास्ता हमें जल्दी पहुंचाएगा उस, उस तक हम, हम उस तक पहुंचेंगे। Is that clear Prakash? एक बार, एक बार, एक बार एंथ्रोपोलॉजी को भी देखिएगा प्लीज, ठीक है।
Yes sir.
देन आफ्टर हमारे पास प्रकाश जी हैं, प्रकाश जी का हो चुका है। सोनल सिंह ने पूछा science economy book author, science की कोई बुक नहीं होती है। आ, सोनल जी आप हैं क्लास के अंदर? सोनल जी अपना माइक को म्यूट कीजिए प्लीज, सामने आइए। सोनल जी आप हैं क्लास के अंदर? I think Sonal is not here. देखो बच्चों साइंस कहाँ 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 थे हो?
Yes sir, I am here, I am here.
अपना कैमरा ऑन कर दो एक बार आप प्लीज। ओके हाँ सोनल, सोनल सिंह यादव, कहाँ से हो बेटा आप?
Sir कर दिया है।
यूपी में कहाँ से बेटा?
सर मैं यूपी से हूँ।
मुरादाबाद से, ठीक है। मुरादाबाद से काफ़ी बच्चे हमारे पास आते हैं गाजियाबाद में।
मुरादाबाद। यस।
आ, पहली बात, साइंस के लिए कोई सब कोई साइंस के लिए साइंस दो तरह से आती है, एक होती है जनरल साइंस, एक होती है साइंस एंड टेक्नोलॉजी, ठीक है। इन दोनों में डिफरेंस समझो। जनरल साइंस के अंदर आपसे जो है क्वेश्चन पूछे जाएंगे फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो से क्लास सिक्स से टेंथ के बीच में, ठीक है। और वहीं जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी होगा सारा का सारा वो करंट अफेयर्स बेस्ड होता है, ठीक है। तो मैं बच्चों को ये सजेस्ट करता हूँ कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो पूरा पढ़ोगे आप, उसके बाद आपके दो या तीन सवाल निकलते हैं। आपका बैकग्राउंड क्या है सोनल?
सर मैंने ट्वेल्थ कर रखी है, मैं मेरी सेकेंड ईयर है B
नहीं, किस चीज़ में? ट्वेल्थ में क्या था आपका? ट्वेल्थ में क्या था आपके पास? साइंस था, कॉमर्स था, क्या था? पीसीएम था ना। आप आप जनरल साइंस को छोड़ दो, किसी काम के नहीं है।
पीसीएम पीसीएम math. Yes sir.
इतनी सारी किताबें पढ़ोगे आपको एक सवाल या दो सवाल फंसेंगे, ठीक है। पढ़ना है तो ट्वेल्थ, इलेवन ट्वेल्थ की एनसीईआरटी पढ़ो, जिसके अंदर आपको ह्यूमन एनाटमी, आप सभी लोग नोट कर लीजिए, human anatomy, nutrition and disease, तीन चीजें पढ़नी होती हैं, human anatomy, nutrition and disease. वैसे भी मेरे को लगता है कि जितने भी जितने भी लोग हमारे कंट्री में हैं, वर्ल्ड में जितने भी लोग हैं, उन सभी को ये सारे चैप्टर पढ़ लेने चाहिए, उनका medical expenses over the life कम हो जाएंगे। बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं इसके अंदर, ठीक है। साइंस एंड टेक्नोलॉजी के लिए बेटा सोनल जी आपको सिर्फ एक काम करना है, आपको न्यूज़पेपर फॉलो करना है रिलीजियसली, और जो भी साइंस एंड टेक का कॉलम आता है विद रिस्पेक्ट टू इंडिया या विद रिस्पेक्ट टू वर्ल्ड, आपको उसको अपने एक अलग कॉपी बना के उसको लिख, लिखते जाना है, ठीक है। क्लियर? इकोनॉमी के इकोनॉमी के लिए जो है आप रमेश सिंह जैसे सर की बुक आप फॉलो कर सकती है, पर रमेश सिंह की सर की बुक इतनी मोटी है, करीब नौ सौ पेजेस है उसके अंदर।
सब ओके और सब हाँ।
हमारे टाइम पे आठ सौ पेज होते थे, अब तो मेरे को लगता है नौ सौ से ज़्यादा हो गए होंगे। तो इतने पढ़ने की जरूरत नहीं है, आप एक काम करिए, आप हमें कॉन्टैक्ट कीजिएगा, हम आपको नोट प्रोवाइड कर देंगे, ठीक है। हमारे नोट सफिशिएंट है, डेढ़ सौ पेजेस के पेज नोट्स हैं, बहुत क्रक्स में है और बहुत अच्छे तरीके से ड्राफ्टेड है।
ओके सर।
अब इकोनॉमी दो तरीके से आती है बच्चों, सारे बच्चों ध्यान सुन लो, इकोनॉमी पे बताने जा रहा हूँ। इकोनॉमी दो तरीके से आती है, एक होती है इकोनॉमी, एक होती है इकोनॉमिक डेवलपमेंट। दोनों में फर्क कोई बताएगा? एक
इकोनॉमिक डेवलपमेंट में एग्रीकल्चर वगैरह आ जाएगा।
नहीं, यस, इकोनॉमिक डेवलपमेंट में देखो, इकोनॉमी में हम कंसेप्ट पढ़ते हैं, जैसे GDP, GNP, BOP, balance of payment, तमाम तरह के कंसेप्ट पढ़ेंगे, ठीक है, डिमांड सप्लाई पढ़ेंगे। वहीं जब हम इसको इंप्लीमेंट करेंगे ऑन सोसाइटी पे, तो उससे जो डेवलपमेंट होगी या उससे जो अंडर डेवलपमेंट होगी, that would be counted under economic development. So any activity done by government of India by default comes under the ambit of this economic economic development, ठीक है। इकोनॉमिक डेवलपमेंट सौ नंबर का आता है, याद रखना, अस्सी से सौ नंबर मैटर करता है, बहुत बड़ा बहुत बड़ा चंक है इसका इकोनॉमिक डेवलपमेंट का। क्लियर है पायल, सोनल क्लियर है बेटा? ठीक है, ठीक है। अगला क्वेश्चन पूछते हैं अनिल कुमार जी का, सर इंटरव्यू में इंग्लिश यूज कर सकते?
Yes sir, yes sir.
बेटा मैं आपको बता चुका हूँ ये चीज। रिचा जी पूछ रही हैं, thank you sir, I was planning for polity, now I will I will not do the mistake. Richa ji, आपका रिचा जी आप हैं क्लास के अंदर? क्या क्वेश्चन, क्या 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 प्लान कर रही थी, प्लीज हमें बताइए, प्लीज शेयर करिए, बच्चों को बहुत काम आएगा ये। रिचा जी I think she is not here, मेरे को मेरी आवाज़ नहीं जा रही है उनके पास। आ, कर, हाँ Richa, yes yes Richa, please continue.
Hello hello yes sir.
आपको, आप क्या कहना चाह रहे हो इसके अंदर कि आप आप प्लान कर रहे थे पॉलिटी को लेकर, क्या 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 प्लानिंग थी आपकी, बताइए।
Sir anthropology और सोशियोलॉजी में अ, था मेरा।
ओके, आपका बैकग्राउंड क्या है बेटा? Okay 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 okay, आप, आप सुबह सुबह आए थे, हाँ ठीक है ठीक है।
सर आज बात ये थी मेरा साइंस।
आप क्लियर हो गया चीज़ें, आप क्लियर हैं बेटा सारी चीज़ें?
यस सर, हाँ थोड़ा माइंड मेकअप हो रहा है।
माइंड मेकअप हो रहा है ना, ठीक है। मैंने जो, मैंने जो एक्सरसाइज करने को बोला उसे एग्जीक्यूट कीजिए, पूरा माइंड एकदम क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा आपका, बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, ठीक है। हाँ, who is, who is next?
Sir.
एक मिनट ठहरो, एक मिनट ठहरो, एक मिनट ठहरो, मैं अभी क्वेश्चन ले रहा हूँ बच्चों के, लास्ट में आपका क्वेश्चन पिकअप कर लूंगा, ठीक है sir. How to proceed prepare for the current affair, Galaxy tab eight A, कौन है भैया सामने आओ। गैलेक्सी टैब से जो भी है प्लीज सामने आइए, अपना नाम बताइए, एटलीस्ट अपना नाम बताइए आप, अपना नाम बताइए आप। देखिए आप क्लास में हैं और आपकी आइडेंटिटी नहीं है तो मुझे क्लास से आपको हटाना पड़ जाएगा, आप प्लीज इस बात को समझिए, सिक्योरिटी कंसर्न्स होते हैं। हाँ हाँ जी, हाँ जी बताइए, बेटा क्या नाम है आपका बेटा?
हेलो हेलो
अच्छा आप रिचा है?
सर, मैं रिचा हूँ। अ, मेरे फादर ने ज्वाइन कर रखा है।
ओके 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 ओके, ठीक है ठीक है, कोई बात नहीं बेटा, ठीक है, टेक केयर, ठीक है।
यस सर।
Sir how can I get guidance, would like to meet, meet you, I am from Ghaziabad. Richa आप अगेन सेम ही हो? Okay, you are Richa Neja, okay ठीक है ठीक है। रिचा जी आप, आप जो है गाइडेंस प्रोग्राम के लिए, देखिए हमारे गाइडेंस प्रोग्राम जो चल रहे हैं, आप शायद जॉब करती हैं जहाँ तक मेरे को, जहाँ तक आपसे मेरी बात हुई थी। और रिचा जी सिंपल सी बात है, गाइडेंस प्रोग्राम के अंदर हम आपकी हेल्प कर सकते हैं। आप जहाँ भी जिस भी सिटी में रहें आपकी सारी तैयारी हम करवा सकते हैं, इसके अंदर पूरी की पूरी हम आपकी तैयारी करवा सकते हैं। और ये तैयारी जो है आपको बहुत बेनिफिट देगी। करीब बारह महीने का प्रोग्राम है गाइडेंस प्रोग्राम का। और जो बच्चे गाजियाबाद में रह रहे हैं, जो आसपास के बच्चे हैं, उनके लिए जो वो, वो, वो तो ऑफलाइन का पूरा फायदा उठा सकते हैं, बट जो बच्चे गाजियाबाद में नहीं रह रहे हैं उनके लिए भी बहुत अफोर्डेबल कॉस्ट में हम लोगों ने गाइडेंस प्रोग्राम चला रखा है और सारे बच्चों को बेनिफिट करेगा, क्योंकि इसके अंदर हम आपको सारे नोट्स, सारे वीडियो लेक्चर का बैकअप, सारा टेस्ट, सारे टेस्ट, सारा करंट अफेयर सब कुछ आपके पास प्रोवाइड करते हैं और आपको जो है टाइम लाइन के साथ साथ आपका पूरा सिलेबस कवर कराते हैं, जिसके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है essay writing and answer writing. ठीक है रिचा जी, आई थिंक मैंने आपके आंसर को, क्वेश्चन को एड्रेस कर दिया है। हिमांशी चौहान, यस आप मोस्ट वेलकम है, आप हमारे आप हमारे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं नंबर को, आप हमारे ऑफिस के नंबर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और आप, आप हमें ज्वाइन, ज्वाइन कर सकते हैं। आ, आ, रिचा जी एडमिशन के लिए आपको जो है हमारे, हमारे नंबर्स पे कांटेक्ट करना पड़ेगा। मैं आपको नंबर अभी दे दूंगा, आप हमारे नंबर्स पे कांटेक्ट कीजिए, या फिर, या फिर हम, आपका डेटा हमारे पास है, हम आपको खुद ही कॉल बैक कर लेंगे, हमारी टीम कॉल बैक कर लेगी। तो हमारा जो कोर्स है, ओके गाइस ये सारे क्वेश्चंस हो गए, अभी कोई और क्वेश्चन बचा है क्या?
ठीक है, तो ऋचा जी आपको अगर, अगर, अगर ये गाइडेंस प्रोग्राम ज्वाइन करना है, जहाँ तक मुझे याद है कि आप गुड़गांव से हैं और आप वर्किंग हैं, साथ साथ आप पढ़ाई करना चाहती हैं, तो आप मोस्ट वेलकम है हमारे उसमें, और बहुत बहुत रीजनेबल कॉस्ट में हम बहुत अच्छी सर्विस प्रोवाइड करते हैं आप सभी बच्चों को, और आपका सारा कोर्स कवर कराने की हम पूरी गारंटी देते हैं। तो गाइस आप सभी लोग एक बार सामने आ जाइए प्लीज़, एक बार फिर से। <clears throat> कोई और सवाल किसी के दिमाग में, किसी तरीके का क्वेश्चन कोई हो आप लोगों के दिमाग में, कोई भी क्वेश्चन हो। वैसे मैंने कोशिश करी है कि बहुत सारे क्वेश्चंस को मैं आपके एड्रेस कर दूं और कर भी पाया हूं। एक क्वेश्चन संदीप कुमार जी का रह रहा है, प्लीज एक मिनट रुकिए। संदीप जी आप हैं, प्लीज एक बार अपना हैंड रेज कीजिए। संदीप जी, संदीप जी कहाँ पर है आप हैं, एक बार ठहरो। शुभम चौधरी जी वेलकम, अभी भी आए हैं आप। संदीप जी आप, आप, आप हैं, प्लीज एक बार आप कुछ एक्टिविटी कीजिए ताकि मैं आपको ढूंढ पाऊँ। ओके, ईशान आपका कोई क्वेश्चन था? हाँ जी हम पढ़ाते हैं।
सर आप ऑनलाइन लेक्चर भी पढ़ाते हैं?
कौन, किसने, किसने सुना?
सर उसकी आईडी सर सोनल यादव सोनल सोनल।
हाँ जी, हाँ जी, हमारे ऑनलाइन क्लासेस चलती हैं, रात को नौ बजे शुरू होती हैं, साढ़े दस बजे ख़त्म होती हैं। और अभी हम लोगों ने ये जो कोर्स है ये स्पेशल डिज़ाइन किया है कोविड के बच्चों के लिए। और ऑनलाइन लेक्चर हम इसलिए चला, इसलिए नहीं चला रहे क्योंकि कोविड है, हम ऑनलाइन लेक्चर सन दो हज़ार सत्रह से चला रहे हैं। टू थाउजेंड सेवनटीन से हमारे ऑनलाइन लेक्चर चलते हैं, काफ़ी बच्चे इसमें आते हैं और बहुत लोगों को फ़ायदा होता है इसके अंदर। तो उसकी फ़ीस बेटा, उसकी फीस फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ फीस है उसकी ऑनलाइन लेक्चर की, जीएस के पूरे प्रोग्राम की।
सर उसकी फीस क्या है?
हाँ अभी हमारा कोर्स चल रहा है, अगर आप बैच ज्वाइन करना चाहती हैं तो आप हमें कांटेक्ट कर सकती हैं हमारे नंबरों पे।
ओके सर सर अभी आप पढ़ा रहे हैं?
रजनी जी आप, आप, आप ज्वाइन करना चाहते हैं, हमारा बैच शुरू होने वाला है अभी अट्ठाईस के आसपास, तो हम आपको इंटीमेट करेंगे और आपको ज्वाइन करना हो तो उसके पहले आप अपनी फॉर्मेलिटीज़ पूरी कर लीजिएगा।
Okay sir.
ठीक है बच्चों। गाइस एक, हाँ जी न्यू बैच शुरू हो रहा है, ठीक है।
Sir new batch start हो रहा है?
गाइस आप लोगों के पास और कोई भी सवाल हो तो प्लीज़ मेरे से पूछ लीजिए। बहुत, आ, बहुत सारे क्वेश्चंस को मैंने ऑलरेडी एड्रेस कर दिया है और, और भी जितने क्वेश्चंस हैं उनको भी एड्रेस कर दूंगा। बताइए कोई और क्वेश्चन है आप लोगों के पास या आप, आप लोग सेटिस्फाइड हैं? ईशान मित्तल गो अहेड।
सर जैसे कॉमर्स और इकोनॉमिक्स, इन दोनों में से एक मिनट रुक जाओ, तो इन दोनों में से सर क्या चूज करें, मतलब सिलेबस के बेसिस पे चूज करें या फिर कैसे करें सर?
तुमने, तुमने, तुमने सीए करी हुई है, इकोनॉमिक्स ऑप्शनल में किसी बच्चे को नहीं बोलता करने को, क्योंकि उसमें डायनामिज्म बहुत, बहुत डायनामिक होता है, बहुत ज़्यादा डायनामिक होता है। डेटा, स्टैटिस्टिक्स, तमाम तरह की चीज़ें रोज़ अपडेट होती हैं। कॉमर्स में जाओ, कॉमर्स में, कॉमर्स में जाओ, ये इक्विवेलेंट टू मैथ है, बहुत अच्छे नंबर मिलेंगे, बहुत अच्छे नंबर मिलेंगे।
हाँ सर। हाँ सर, क्योंकि कॉमर्स के अंदर सब टैक्स वगैरह भी है सर, मैंने अभी देखा।
हम्म, हाँ, ये कॉमर्स में आपको बहुत अच्छे नंबर मिलेंगे, ठीक है। सत्यनारायण आप पूछ रहे पेपर कब होगा? अगले साल पेपर है सत्ताईस जून को, ठीक है।
ठीक है सर।
अभी आप लोगों के पास बहुत एम्पल टाइम है, अगर आप लोग अभी हमें ज्वाइन करते हैं तो हम गारंटी दे सकते हैं कि आपके सारे के सारा पेपर हम क्वालिफाई करवा देंगे और बहुत अच्छे से क्वालिफाई करवा देंगे। तो मैं आप लोगों को यही बताना चाहूँगा कि हम लोग जो है कई तरह से आपकी हेल्प कर सकते हैं। जो बच्चे हमारे आसपास से हैं, जैसे कि गाजियाबाद से जो बच्चे हैं, दिल्ली से जो बच्चे हैं, वो हमारे पास आके ऑफलाइन क्लासेस ज्वाइन कर सकते हैं। इनमें इनफैक्ट
सर मैं ऑफलाइन क्लास ज्वाइन करना चाहता हूँ।
दीपक कहाँ से बात कर रहे हो आप?
गाजियाबाद में ही मैं गाजियाबाद में मतलब
ठीक है, ठीक है। दीपक जी आप एक, दीपक जी आप एक, हाँ इंडियन एयरबेस से, ओके आपसे मेरी बात हुई है शायद।
हिंडन एयर बेस।
आपके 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 इंडियन एयरफोर्स से काफ़ी लोग एयरफोर्स के हमारे पास आते हैं, नीतीश जी आते हैं और एक हम एक उत्तराखंड के एक बच्चा है मुझे हिमांशु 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 बच्चा है वो आता है हमारे पास, ठीक है।
हम्म। तो इवनिंग बैच में मतलब इवनिंग में कोई है बैच मतलब?
हाँ जी हाँ जी बिल्कुल है। तो दीपक जी आप अपना नंबर आप हमें शेयर, आप हमारा आप, मैं भी नंबर शेयर कर रहा हूँ guys. Pankaj Nayak sir, I am currently working Indian Railways and no time to no, मुझे पता रेलवेज में। पंकज जी कहाँ पर आप हैं, एक बार सामने आके पूछेंगे तो बहुत बेहतर रहेगा। पंकज जी सुन पा रहे हैं आप मेरे को? हाँ Pankaj ji please go ahead. मुझे पता है कि रेलवेज की नौकरी जो होती है बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा हैपैसेट तरीके में पूछे ड्यूटीज लगती है आप लोगों की।
Yes sir.
तो आप आ, आपकी पोस्ट क्या है, लोको पायलट हो आप?
जी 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 सर।
लोको पायलट हो ना, तो यार आपके पास तो बहुत टाइम है पढ़ाई करने का।
जी सर, लोको पायलट हूँ सर। जी।
<laughs> आप आप समझ रहे हो ना, क्योंकि ट्रेन से बेसिकली आप जो भी ट्रेन इस टाइम पे आप, आप, आप जो भी ट्रेन आप चला रहे हो इस टाइम पे वो मोस्टली जो है ऑटोमेटेड है, आपको बस उसको सुपरवाइज करना होता है बहुत अच्छे से। पर मैं ये नहीं कहूँगा कि मैं भैया मैं ये नहीं कह रहा कि आप ट्रेन चलाते हुए आप पढ़ाई करो, ठीक है।
जी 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 जी।
आ, मतलब मतलब अगर आप अपने शेड्यूल, क्योंकि आपका शेड्यूल भी तो ऐसा होता होगा ना कि एक ड्यूटी के बाद दो दिन तीन दिन छुट्टी मिल गई, उसके बाद फिर आपकी ड्यूटी हो गई, ऐसा लगता होगा ना आपका तो।
जी सर। आ, नहीं सर, बेसिकली दो एक दिन का रहता है गैप।
ओके, कहाँ कहाँ से हो आप, कहाँ से हो, रहते रहते
हाँ। मैं मैं उड़ीसा से हूँ सर।
और और रहते कहाँ पर हो आप, घर कहाँ पे है? बालासोर से हो, उड़ीसा में रहते हो, मतलब पोस्टिंग आपकी होम, मतलब आपके होम स्टेट में ही है।
हाँ, उड़ीसा बालेश्वर में उड़ीसा में ही रहता हूँ मैं।
गुड इनफ, गुड इनफ।
हाँ हाँ हाँ, होम स्टेट में ही है, होम डिस्ट्रिक्ट में ही है सर बस।
तो आ, एक काम करते हैं, रजनी कैन रजनी जी ने पूछा है सर, पंकज जी एक मिनट, रजनी जी ने पूछा sir can can you please share your number. हाँ मैं अपना नंबर शेयर कर रहा हूँ गाइस, मैं अपने दो नंबर शेयर कर रहा हूँ, ठीक है।
जी सर।
आप दोनों में से किसी से भी किसी पे भी मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। एक मिनट ठहरिए, यहाँ पे मुझे बंद करना पड़ेगा एंड मेरा नंबर शेयर नहीं हो रहा, एक मिनट ठहरिए आप गाइस, आप लोग प्लीज़ एक बार नंबर लिख लीजिए, यहाँ पे कुछ चैट में प्रॉब्लम आ रही है। सर रजनी जी आप पूछ रही है कि आप मुझे सर रजनी जी हमारा अट्ठाईस तारीख से बैच शुरू हो रहा है, आप उसमें हमें ज्वाइन कर सकती हैं। आपका एक साल चला गया, मैं उसके लिए बहुत सॉरी बोलता हूँ कि जिस आपके गाइड शायद आपको ढंग के नहीं मिले होंगे, इसलिए आपको आपका एक साल खराब चला गया। एक साल में तो हम पूरा कोर्स तैयार करवा देते हैं बहुत अच्छे तरीके से, बच्चा बहुत कॉन्फिडेंट हो जाता है। सो गाइज मैं अपना नंबर शेयर करने की कोशिश कर रहा हूँ, बट यहाँ पे कुछ आ, एक मिनट है, अब शायद हो जाएगा। आ गया नंबर आपके पास, आप सभी के पास आ गया मेरा एक नंबर, और मेरा दूसरा नंबर भेज रहा हूँ। मेरा दूसरा नंबर जो है इसके अंदर ये ये मेरा व्हाट्सएप पे भी है, ठीक है। ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, आप लोग इस पर जुड़ सकते हैं। दो नंबर आप सभी ने नंबर लिख लिया मेरे?
हाँ जी पंकज नायक जी, आप मुझे, आप मुझे जब भी आपको टाइम मिले कल, अ, नौ, नाइन, नाइन थर्टी के बाद, आप लोग नाइन थर्टी के बाद मुझे कॉल कर सकते हैं और मेरे से जुड़ सकते हैं, ठीक है। और पंकज जी आप मेरे से पर्सनली बात कीजिएगा, I I I give you a personal solution for that, ठीक है, क्योंकि आपका प्रॉब्लम कुछ ऐसा है कि वो किसी और का नहीं है, ठीक है।
Okay sir.
तो I will, I will give you the, I will give you the complete solution, don't worry about it.
ji ji.
And वो सोल्यूशन बहुत कारगर होगा और आपको सीरियसली आपको आपकी जो आपकी जो मंजिल है वहां तक पहुंचाएगा। अच्छा गाइस, एक, एक अनाउंसमेंट है, हम लोग अट्ठाईस तारीख से अपने नए बैच शुरू कर रहे हैं जीएस के, जिसके अंदर ऑनलाइन क्लासेस एंड गाइडेंस रहेगी।
Thank you thank you thank you.
अभी हम लोग ऑफलाइन ऑपरेट नहीं कर रहे हैं क्योंकि कोविड का हमें हमारे पास अभी परमिशन नहीं है ऑफलाइन रन करने का, बट हम लोग अपनी ऑनलाइन क्लासेस जो है शुरू कर रहे हैं अट्ठाईस तारीख से। और मैं चाहूँगा अगर जो भी बच्चा हमें ज्वाइन करना चाहे तो आप प्लीज़ हमें, आप, आप हमारे टच में आएँ और हमें ज्वाइन कीजिए। हम लोग आपको नोट्स पूरे प्रोवाइड करेंगे, वीडियो लेक्चर का पूरा सपोर्ट प्रोवाइड करेंगे, लाइव क्लासेस का सपोर्ट प्रोवाइड करेंगे, आंसर राइटिंग, एसे राइटिंग का पूरा सपोर्ट प्रोवाइड करेंगे। और ये सब चीज़ें जो हैं हमारी बहुत बेहतर होती हैं। अगर आप ज़्यादा जानना चाहते हैं तो गूगल पे जाके गाजियाबाद आईएएस एकेडमी को सर्च कर लीजिए और वहाँ पे हमारे रिव्यूज़ एक बार प्लीज़ देख लीजिए, बच्चे हमारे बारे में क्या कह रहे हैं, ठीक है। ठीक है गाइस, एनी मोर क्वेश्चंस?
सर इस कोर्स की फी फी कितनी है कोर्स की?
अब हमारी फीस वेरी करती है, अगर आप गाइडेंस प्रोग्राम ले रहे हैं तो फोर्टी थाउजेंड से शुरुआत हो जाती है, और अगर आप आ, जाते हैं जीएस प्रोग्राम में तो एटी फाइव थाउजेंड तक, सेवेंटी फाइव से एटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ तक जाती है, ठीक है। जीएस की मैं बात कर रहा हूँ, डिपेंड करेगा कि आप कौन सा कोर्स ले रहे हैं और कैसे उसको चैनलाइज कर रहे हैं। इज it
ये जो गाइडेंस प्रोग्राम है इसमें आप लोग क्या कवर करते हो, क्या बताते हो मतलब?
देखिए गाइडेंस प्रोग्राम के अंदर क्या रहेगा, हमारी तरफ से, हमारी तरफ से आपको जो है एक पूरा वीडियो कोर्स चला जाएगा, एक पूरा नोट्स के बंडल चले जाएंगे, उन्नीस, ट्वेंटी बुकलेट्स होंगे उसके अंदर, प्रिंटेड बुकलेट्स होंगी, और उसके बाद जो है एक मेंटोर आपको अलॉट कर दिया जाएगा, और वो मेंटोर क्या करेंगे, वो मेंटोर आपके पीछे पड़ के आपका सारा सिलेबस पूरा कवर करवाएंगे। दीपक जी, आपको हर चीज़ पे, आपको हर चीज़ पे जो है, आपको हर चीज़ पे वो दिया जाएगा, आपको हर चीज़ पे वो दिया जाएगा, क्या बोलते हैं, आ, आपको हर चीज़ पे एक मेंटोर दिया जाएगा। और मेंटोर क्या करेंगे, मेंटोर का मतलब ये होता है कि वो आपके साथ रहेंगे, आपका, आपके फ़ोन पे टच में रहेंगे और लाइव, लाइव क्लास पे टच में रहेंगे, लाइव टच में रहेंगे। आपको जो है हर हफ्ते का एक टारगेट दिया जाएगा, टारगेट जैसे ही पूरा होगा आपका टारगेट से टेस्ट ले लिया जाएगा। ऐसे करते करते आपका जीएस का पूरा कोर्स हम तैयार करवा देते हैं, ठीक है। इसमें essay writing, answer writing, personal development programme, तमाम और वीडियो कोर्स, आपके नोट्स, करंट अफेयर्स, टेस्ट, सब कुछ रहता है इसके अंदर, ठीक है। बस क्लासेस नहीं होती इसके अंदर, और अगर इन सभी चीज़ों में आप क्लासेस जोड़ देंगे तो वो हमारा ऑफलाइन प्रोग्राम होता है, ठीक है। तो ये हमारा गाइडेंस, ये बेसिकली उन लोगों के लिए डिजाइंड है जो बच्चे दिल्ली एनसीआर के बाहर के हैं, ठीक है।
अच्छा अच्छा।
आप तो हमारे पड़ोसी हैं, हिंडन हमारे तो हमारे ऑफिस से ज़्यादा दूर नहीं है, तो आइए किस दिन बैठ के बात कर लेंगे, ठीक है गाइस। एनी मोर?
हाँ। ठीक है, मैं विजिट करने का प्लान कर रहा हूँ, लेकिन ऑफिस की वजह से नहीं आ पा रहा हूँ।
Sir
हम्म,
sir
संडे को ओपन होता है ऑफिस?
हाँ जी, संडे को ओपन है, संडे ओपन होता है जी।
संडे को, संडे को ऑफिस ओपन?
hello
नंबर्स, हाँ जी,
sir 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 अभी मेरी अक्टूबर में एज ट्वेंटी हो जाएगी। अब मैं अगले साल यूपीएससी का क्लियर वो डालना चाह रही हूँ और उसके अंदर एलिजिबिलिटी चाहिए ट्वेंटी वन, तो अभी नहीं डाल सकती?
एक अगस्त दो हज़ार इक्कीस पे आपकी एज कितनी होगी?
एक अगस्त 2021 पे सर ट्वेंटी।
बीस साल कुछ महीने है ना, 2022 से पहले नहीं दे पाओगे पेपर, आप एलिजिबल नहीं होगे, ठीक है
Yes sir. Okay sir.
गाइस। सारे सब सबके सबके डाउट क्लियर हो गए। आई होप मैंने सब सबके सबके डाउट को मैंने अच्छा रिचा जी ज्वाइन करने को कह रही है, प्रिंसी ज्वाइन करने को कह रही है, मोस्ट वेलकम. रजनी जी आप भी ज्वाइन करने को कह रहे हैं, मोस्ट वेलकम. काफ़ी बच्चे हैं जो ज्वाइन करना चाहते हैं। सीमा जी आप भी मोस्ट वेलकम. आप सभी लोग आइए और ज्वाइन कीजिए, आप सभी लोगों को जो है बहुत बेहतर रिजल्ट मिलेंगे। नंबर मेरे पर्सनल नंबर हैं, आप लोगों के पास चले गए हैं। अगर मैं फ़ोन ना उठाऊं, मैं फिर से बता रहा हूँ, तो मुझे व्हाट्सएप ड्रॉप कर दीजिएगा, आपका रिप्लाई जरूर आ जाएगा तीन चार घंटे के अंदर। This is my guarantee. Is that clear everyone? कोई क्वेश्चन है और कोई और, और कोई बच्चा कुछ पूछना चाहता है, प्लीज टेल मी। तो shall I terminate this seminar? Okay, bye bye, good night, good night, take care.
Okay sir, and thank you.
सब लोग कोविड से बच के रहिएगा, ठीक है।